श्री राज आधी राज शुद्धात वैत पुष्टि मार्ग प्रवर्तक आचार्य वर्य जगत्गुरु श्री मदवल्लबाचार्या महाप्रदु विजयतेतराम विजयतेतराम विजयतेतमाम श्री वेदव्यास विष्णुस्वानि संप्रदाय समुत्तार संप्रुद श्री पुरुषोत्तम वदनान लावतार सरवान्माय संचार वैष्णवान्माय प्राचुय प्रगार श्री बिल्व बंगलाचार्या साम्प्रदाय कार्वित साम्राच्यासन अखंड भूमंडलाचार्य, चक्रचूडामने विध्यावाचस्पति, दशदिगंत विजयी, श्रीबागवत प्रदिपदमनि वरभावांशु पूशिता मुर्ति, बदवार्थ्य प्रमान पारावार पारीन, भक्तिमार्गाध्यमार्तंड, शद्दर्शन व्याख्यान सि अधिराज, आधिराज, शुद्दात्वैत, पुष्टिमार्ग, प्रवर्तक, आचार्य, वर्य, जगत्गुरु, श्रीमदवल्लबाचार्य, महाप्रदु, विजयते तराम, विजयते तराम, विजयते तमाम शिवल भादीश कीजे परमक्रिपाल श्रीवल लवनंदन कर्थ क्रिपानि जहस्त दे माते जे जन शरण आए अनुसरही ग्रही सौपत श्रीगोवर धन नाते कर्थ क्रिपानि जहस्त दे माते परमउदार चतुर छिन्तामनी राथत भवधारा वहुजात भज क्रिश्न दास काज सब सरही जो जादे श्रीवी ठलनाते कर्थ क्रिपानि जहस्त दे माते कर्थ क्रिपानि जहस्त दे माते श्रीवल्लभादी शकीदे विदलयति कुबोधं बोधयत्या गमारथान सुगति कुगति मारगो पाप पुन्य व्यनक्ति अव गमयती कुरुत्य कुरुत्य भेदम गुरुर्य भव जलनिधी पोताह तम बिना नास्तिकस्चि आचार पीटपर विराजमान श्रीमद जगत गुरु वल्लभाचार्य वहुंसावत अउस गोस्वामी एक्सवांट श्री यदुनाजी मोदय श्रीना पुनीत पावन युगल चरणार विंदमा दन्वत प्रणाम समुपस्थित आ वल्लभ साखी रस्पान महुच्षव सत्रना मुख्य मनुरती यमा जिबनो परिवार समस्त वरुद्रानी पुष्टि सुरुष्टी अन्तिम बै दिवस्थी पुजशीना स्वमुखे वल्लभ साखी नुदिव्वे रस्पान अतरे भईष्णों करी रहाया चे जेम जीवन उत्तम जीवन माटे नी एक एक पगदंडी रूपी एक एक साखी इटली अनमोल अनुपे में एक एक रतन समान आ साखी अने एपन जारे बल्लभ कुलना स्वमुखे एनुश्रवन करवा मले अने त्यारे भले बारनी गर्मी लागी रही छे पन भीतलमा प्रतेकनी भीतलमा शीतलता प्रदान थाई रही होई एवुँ लागी रही हुँछे अने एज पुजश्री नी बाणी नो दिप्य प्रभाव उचे आस्था चनल ना माध्यम थी नगर देश विदेश मा प्रतियक वैश्णो आ बल्लभ साख्यों रस्पान पन करी रहाया चे तो आजना रस्पान ना तुर्तिय मंगल दिव से पुजश्री ना चरणो मा पुन एक बार बल्लभ साखी रस्पान आ तुर्तिय दिव से भचनावरुत माटे विननती करिए दरेकनो एकज स्वर्मा जैकार अन पुजश्री ना चरणो मा विननती श्रिवल्लब भादीश की जेल इस दिव्योस्व के अंदर निमित बने सुमित्रावेन प्रभूल चंदर भाई शाह रम्यवदन भाई जय भाई उनका समस्त परिवार एवं वल्लब साखी के माद्यम से श्रिवल्लब के सरूप को जानने मानने और प्राप्त करने के लिए आए मेरे सभी आत्मी जनो आज अपनी इस ससंग यात्रा का तृतिय दिवस श्रिवल्लब के रस का धीरे धीरे जो पान करे वो वल्लब तक जाए बिना अपने आपको रोक नहीं सकता कहते हैं कि साथ दिन तक गुणगान करे साथ दिन तक श्रिवल्लब का नाम लिया लेकिन साथ दिन तक वर्ष में मात्र वल्लब का नाम लिया लेकिन आगे क्या आगे श्रिवल्लब की और गती कैसे होगी आगे वल्लब का स्मर्ण कैसे होगा लेकिन मैं कई बार एक वस्तु कहता हूँ जैसे एक छोटी सी चींटी हो वो कहीं बैठी हुई हो उसके आगे एक शहद का बूंद आप डालो उसके आगे दूसरी शहद की बूंद डालो तीसरी बूंद डालो और करते करते वो शहद की जो जार है उसको कबाट के उपर रख दो तो जो चीटी ने शहद की एक बूंद चाखी उसका रस ले लिया उसके रस का पान किया तो क्या धिरे धिरे बढ़ते बढ़ते वो शहद की जार तक पहुँच नहीं जाएगी क्या लगता है आया ना यदि शहद के छोटे से बूंद को जिसने चक लिया है उसके स्वाद का आस्वादन जिसने कर लिया है वो उस जार तक पहुँचे बिना अपने आपको रोक नहीं सकते तो चाहे 365 दिन के अंदर ये साथ दिन शहद की बूंद होंगी लेकिन इस चीटी ने जब बूंद चाक लिया है तो निश्चित मानना उस जार तक भी पहुँचे बिना रहोगे श्री वल्लब के रस की कनिका को जिसने पा लिया है उस कनिका का अनुभव जिसने कर लिया है फिर वल्लब तक जाए बिना अपने आपको रोक नहीं सकोगे और मैं तो कहता हूँ कि ये वल्लब साखी यानि क्या ये वल्लब साखी यानि श्री वल्लब की कृपा का सागर और वल्लब साखी के अंदर आके आप बैठे हो तो मानो इस वल्लब रूपी कृपा सागर के तट पे आके बैठे हो और सागर की एक विशेष्टा होती है यदि आप नदी किनारे जाओ तो पैर भिगो केने लिए अपने आपको भिगोने के लिए नदी में उतर ना पड़े तालाब के पास जाओ तो भी तालाब में जाना पड़े लेकिन सागर की विशेष्टा है बस तड़ पे पहुँच जाओ और प्रतिक्षा करते रहो तो एक नहीं तो दूसरी लहर आपको भिगोए विना वापस जाने नहीं देगा और निश्चित मानना ये एक-एक साखी जब यहां से गाई जा रही है और मैं आपको भी कह रहा हूँ के आप भी साखी गाओ तो ये एक-एक साखी क्या है बोले इस वल्लब साखी रूपी समुंदर में उड़ती श्री वल्लब की कृपा की एक-एक लहर है जो यहां से बहती-बहती आपके पास आती है और निश्चित मानना यहां आके बैट गए हो तो भीगे बिना वापस नहीं जाओगे ये वल्लब की कृपा वर्ष्टी ये कल वल्लब की कृपा दर्ष्टी आपको भीगोए विना वापस जाने नहीं देगी तो कल तक अपनने कितने साखीयों का दर्षन किया क्या बात है बड़ी प्रसंता होती है कि सब लोग हाजर भी थे और यहाँ पर उपस्तित भी थे तो 19 साकियों का दर्शन कल अपन ने किया तो आज 20, 21, 22, 23, 24 5 साकियों का गान करें और फिर उसका दर्शन अपन करेंगे तो सभी भाव से और प्रेम से मैंने दो दिन से आपको कह रहा हूँ कि वल्लब साकी मात्र सुनना नहीं है पढ़ना नहीं है क्या करना है और जरा जोर से ब्रास ज़र हो वल्लब राज कुमार बेनू मिथ्या सब संसार बल्लब राज कुमार बेनू मिथ्या सब संसार चड़ी कागज की नाब पर चड़ी नागज की नाब पर को कहो उतेरो पारे श्री बल्लब कहो को उतेरो पारे जय हो कल यूग ने सब धर्म के द्वारे रोके आए कल यूग ने सब धर्म के द्वारे रोके आए वल लब खीड की प्रेम की वल लब खीड की प्रेम की निकस जाए सोई जाए श्री बल लब निकस जाए सोई जाए भगवद भगवदी एक हैं इन सो राखो ने भगवद भगवदी एक हैं इन सो राखो ने भव सागर के तरन की भव सागर के तरन की निकी नौका एह श्री बल लब निकी नौका एह वल लब कल्प द्रूम फल्यो फल्य लाग्यो विट्न लेश् पर रुम फल्यों फल्लाग्यों विछले शाखा सब बालक भए शाखा सब बालक भए ताको पारिन पावत शेश श्री वल्लब पारिन पावत शेश देवो वल्लब आवत में सुने कच्छु नियरे कच्छु दू फल्लब आवत में सुने कच्छु नियरे कच्छु दू पलकन सौमग झार हो पलकन सौमग झार हो प्रजगलियन की धूल श्री वल्लब प्रजगलियन की धूल श्री वल्लब रजगलियन की धूल श्री वल्लब रजगलियन की धूल श्री वल्लब रज गली या नै की दूर चड़ी कागज की नाव पे कहो कोत्रयो पार श्रहाय महाप्रभु जी कह रहे हैं कि श्री गुसाई जी की कृपा का विचार यदी मैं करूँ तो यही श्री गुसाई जी भूतल पे प्रागट्य न लेते तो सबसे बड़ा जो नुक्षान वैश्णों को होता वो कौन सा होता क्या अश्टायाम की सेवा प्रारम न होती अश्ट सखा की स्थापना न होती ये सब तो अनुकूल है लेकिन सबसे बड़ा नुक्षान वैश्णों को वो होता यदि श्री गुसाई जी प्रगटे न होते और सर्वोत्त मित्यादी गरंतों की रचना न करते तो श्री महाप्रभु जी के सुरूप को जीव कैसे जान पाता है और इसलिए तो श्री गुसाई जी का स्मन करके हरीराय जी कह रहे हैं कि श्री वल्लब राज कुमार बिनू मित्या सबसंसार क्योंकि जितने वश हमारी श्री गुसाई जी के ठाकोर जी है जितने वश ठाकोर जी श्री गुसाई जी को है इतने किसके हो सकते हैं इसलिए तो जब यश्रदा मैया ने भी एक बार जब ठाकुर जी खेल रहे थे, ठाकुर जी को अपने पास बुलाया और अपने पास बुला के यश्वदा मैया प्रभू से कहने लगी अरे कनेया, मैं तुझे रोज संदर संदर सामगरी अरोगा हूं और किसके हाथ के शिंगार तुझे अनुकूलाते हैं। प्रभू ने कहा मैया कहूं तो सही पर तू नाराज हो जाएगी। मैया ने कहा कहतो सही। तुझे किसके हाथ से अरोगना अच्छा लगे और किसके वस्त शिंगार अच्छा लगे। प्रभू ने का मैया कउं तो सही बर तू नाराज हो जाएगी क्योंकि मैया जानती थी कि मेरे अलावा किसका नाम लेगा मैया ने का कहे तो सही और तब प्रभू ने कहा कि भोग शिंगार मैया सुन मों को श्री विठ्ठल नात के हाथ को बहाद मैया मुझे तो भोग और शिंगार दोनों सबसे अधिक सोहाता है तो मेरे शिक गुसाई जी के हाथ का सोहाता है बोले क्यों? बोले देखो मैया तुम तो यहाँ दूद, माकन, दही सब छुपा छुपा के रखते हो लेकिन हमारे शिक गुसाईंजी के वहाँ तो जो भी सिद्ध हो जाता है जो भी सिद्ध होता है सब सन्मू कर देते हैं और मनुहार करकर के वजभक्तों की कानी दे दे के मुझे अरोगाते हैं देख मैया यहां तो मैं ऐसे गुम हूँ लेकिन गुसाइं जी की घर में तो जैसे जैसे रुतू बदले मेरे वस्त शिंगार का क्रम बदले जैसे जैसे रुतू बदले वैसे सेवा का प्रकार बदले और जैसे लाड मुझे शिगुसाई जी लडाते हैं ऐसे तो कौन लडा पावे और इसलिए तो शिर्याई जी कहते हैं कि वल्लब राज कुमार बिनू मिथ्या सबसंसार शिगुसाई जी की कृपा के बिना और शिगुसाई जी के वश जैसे प्रभू है एसी कृपा और कौन करपावे क्योंकि देखो जो जिसके आधीन है उसकी प्राप्ति उसी से होती है और कहते हैं कि प्रभू किनके आधीन बोले शिक गुसाई जी के और देखो शिक गुसाई जी की कृपा का अनुभाव कैसे कुछ वर्षों पहले की ही बात है यूरोप के ही एक वैश्रों दमपत्ती भारत में आए और शिक गुसाई जी के बारे में उन्होंने सुना पढ़ा सुन के भाव जगा ब्रम समंद लिया ब्रम समंद लेने के बाद ठाकुर जी पदराए लेकिन विचार आया के शिक गुसाई जी के चरीत को सुनते-सुनते हमारे रदे में भाव जागा है तो यहां से ठाकुर जी पुष्टा आये, ठाकुर जी पदराए तो ऐसे भी नहीं जाना शिक गुसाई जी का सुरूब भी यहां से संग में पदरा के अपने देश जाना है और जब पुछने के लिए आई तो इतना ही कहा के देखो ये ठाकुर जी तुमारे सरवस्व हैं इनको छोड़ के कहीं जाना मत और ये बात उन दंपत्ती ने इतनी अपने मन के अंदर द्रड़ कर ली कि अपना अब कोई है तो अपने प्रभू है और इनको छोड़ के एक शण के लिए भी हमको कहीं दूर नहीं जाना और शिगुसाई जी को पदरा कि यहां से वो अपने देश योरोप में वो शेहर में गए और दोनों ने नियम लिया था कि प्रभू को एक शण के लिए भी घर में अकेला नहीं रखेंगे तो ये विचार करके दोनों ने अपनी जॉब भी चेंज कर ली हजबन जो है वो रात की जॉब कर ली और वाइब दिन की जॉब करती यानि कोई न कई दोनों में से एक जन घर में रहता क्योंकि प्रभू को अकेले छोड़के कैसे जावें प्रभु बालक है और अकेले छोड़के जाएंगे तो प्रभु भैभी तो हो जाएंगे ये विचार करके एक शन भी प्रभु को अकेले ना छोड़े बड़े लाड़ पाया प्यार से प्रभु को लाड़ लड़ाते देखते ही देखते थोड़े दिन वतीत हुए और जन्माष्ट मी आने वाली थी तो उसके पत्नी के मन में विचार आया देखो प्रभू तो इतने दिनों से यहां बिराज रहे हैं और हम दोनों के ही चेहरे देख रहे हैं मुझे लगता है यहां आसपास कई इंडियन रहते हैं तो जब जन्माष्ट मी का उस्सो अपन धूम धाम से मनावें और उनको भी आमन्त रित करें और जब नंद महसो होगा तो उन्हें प्रभू को भी आनन्द आएगा लेकिन नंद महसो की तियारी करने के लिए जन्माष्ट में की तियारी करने के लिए मुझे कुछ जरूरी वस्तों है खरीदने जानी है पती से कहा आप ले आओ पती ने कहा कि मैं लेने जाओंगा तो मुझे पता नहीं चलेगा क्या लेना है क्या अनकूल है क्या उपयोगी रहेगा तुम भी मेरे संग चलो उसने कहा दोनों कैसे जा सकते हैं आज यहां पे आए इतने महीने हो गए एक खण के लिए भी अपने प्रभू को अकेला नहीं छोड़ा और एक खण के लिए भी अकेला नहीं छोड़ा तो आज प्रभू को छोड़के कैसे जाएं उसके बती ने कहा प्रभू के सुख के प्रभु आपको पधाय इतना समय हो गया और पहली बार आपको अकेले रखके बाहर जाना पड़ रहा है मन में चैन नहीं पड़ रहा बाहर तक गई चैन ना आया भागती भागती अंदर आई और विचार किया कि मेरे प्रभू को किसके भरो से छोड़के जाओ मेरे प्रभू को किसके सहारे छोड़के जाओ वहीं याद आया कि मैंने तो सुना था कि श्री गुसाई जी से अधिक लाड़ प्रभू को कौन लड़ावे भागते भागते गए और उनके कमरे के अंदर जो श्री गुसाई जी का सुरूप बिरास्ता था वो सुरूप पदरा के ले गए और प्रभू के पास पदरा दिया प्रभू के सिंगासन के पास नीचे पदराया और कहा कृपानात ये तो आपके लालन है और आपसे अधिक इनकी चिंता और कौन कर सके शिगुसाई जी को सौप के और दोनों गए पास के टाउन में शौपिंग करने लेकिन उसी समय इतना स्नो स्ट्रोम आया इतना स्नो पड़ा, इतना स्नो पड़ा कि सारे रस्ते बंद हो गए वो दोनों वापस आने के लिए निकले लेकिन सारे रस्ते बंद हो चुके थे कार में से उत्रे वहाँ पुलिस खड़ी ते उसनो ने रोक लिया कि आगे जाना सेफ नहीं है तुम यहीं पे ठैरो आगे नहीं जा सकते, सारे रस्ते बंद है और कहते हैं उनको पुलिस टेशन में कहा कि यहां बैठो तुम दोनों और दोनों लोग वहाँ बैठे बोले रस्ता खुलने में कितना समय लगेगा बोले इतना स्नो गिरा है कि आखरी पचास वर्षों में कभी नहीं गिरा और ये एक दो दिन तक रस्ता खुल नहीं पाएगा और उसकी बतनी तो फूट फूट के रोने लगी कि कितने मन में सपन देखे थे कि प्रभू को लाड़ लडाएंगे ऐसा संदर उस्सो करेंगे लेकिन प्रभू ऐसा मुझसे कौन सा अपराद हो गया कि इतने बड़े उस्सो के दिन ही प्रभू हम आप से दूर रहे प्रभू ऐसा कौन सा अपराद हो गया कि प्रभू आपकी सेवा से बंचित हो गया पूरी रात वो रोती रही रोती रही ऐसा कौन सा अपराद हो गया श्रिगुसाई जी मैं तो आपके सहारे बरे प्रभु को छोड़के आई हूँ, ये प्रभु कुरपा करना यो करते करते दो दिन गए, जन्माश्ट मी भी गया, आनन महस्तो का दिन भी गया और बाद में रस्ता खुला, दोनों दमपती ने दो दिन तक न कुछ खाया, न कुछ पिया, रोते रोते उनकी दशा बिगड़ चुकी थी, लेकिन जब स्वस्त हुए, रस्ता खुला, और दो दिन के बाद जब वो कार में बैढ़के अपने घर पहुँचे, जली जली द्व खोला, और भागती भागती प्रभू के पास गई, नीचे गिर के फूट फूट के रोने लगी, कि प्रभू ऐसा कौन सा अपरात हम से हो गया, कुछ देर के लिए प्रभू आप से दूर गए, और ऐसा कौन सा अपरात के दो दिन तक प्रभू आपकी टहल न कर पाये, और यहां अंदर रोही रही थी, वहीं कहते हैं कि बाहर पुलीस आए, पती ने कहा कि बाहर कुछ पुलीस मिलने के लिए आई है, दोनों बाहर गए और कहा क्या हुआ, तब पुलीस ने कहा कि कल रात को आपके पडोसी ने कंप्लेन करिये कि आपके घर के अंदर से अनेक प्रक पूरी राद हम दो दिन तक इस पूलीस टेशन में थे आप फोन करके पूछ सकते हो जो फोन करके पूछा तो पूलीस ने भी गवाही दी आई दोनों विक्तितों यहां पे थे अब घर बंद था तो पडोसी ने कंप्लेंड करी वो कैसे हो सकता है पूलीस ने जाके पडोसी की जिसने कंप्लेंड करी थी उसको बुलाया बोले यह दोनों तो घर में थे ही ने तो तुम कैसे कह सकते हो कि काफी शोर हो रहा था तब उस पास रहे अंग्रेज ने कहा अरे मैं देखता हूँ मैं जानता हूँ इतना शोर हो रहा था मानों अनेक प्रकार के वाजिंद्र बज रहे हूँ लोग नाज रहे हूँ, कुद रहे हूँ ऐसे आवाज आ रहे थे और एक व्यक्ति थे जिनोंने औरेंज कलर के वस्तर पहने थे वो बार-बार बाहर आ रहे थे अंदर जा रहे थे और उनको मिलने के लिए दूर-दूर से लोग आ रहे थे और उनको देखते ही उनके चरणों में बंदन कर रहे थे, बो ले ऐसे तो कोई निते में उस सव हो रहा था अनेक लोग दूर-दूर से उनको मिलने के लिए आ रहे थे और यह सब को लेके भीतर जा रहे थे और जहां यह सुना फूट फूट के वो वैश्णों दंपत्ति रोने लगे श्री गुसाई जी के चरणों में कि हम तो नाहक कहते हैं कि हम सेवा कर रहे हम सेवा कर रहे हैं और जिन जिन वैश्णों के मां श्री वल्लब और श्री ठल के पुष्टाए ठाकोर जी बिरासते हैं उनके घर में आज भी श्री वल्लब और श्री गुसाई जी ही सेवा करते हैं हम तो सिर्फ सेवा की बाते कर सकते हैं सेवा तो आज भी वही स्व इसलिए तो शी गुसाई जी की कृपा के बिना इस मार्ग में आगे चलना वो तो ऐसे ही है, कि जैसे कोई कागच की बनाई हुई नाव में बैट के भव सागर को पार करने का विचार करें। जब बारिश आती है और छोटे-छोटे गड़ों में पानी बर जाता है, तो जब छोटे थे तब कागच की नाव बना के तेराते थे तो ये छोटे-छोटे गड़ों में तेरने के लिए नाव परियाप्त है, लेकिन सागर को तेरने के लिए यदि आप उस कागच की नाव का सहरा लोगे, तो क्या पार कर पाओगे। श्रीराई जी कहते हैं कि शिक गुसाई जी की कृपा के बिना ये भव सागर को पार करना, अपने साधन बल से भव सागर को पार करना वो तो ऐसे ही है, कि जैसे कागज की नाव के सहारे अपन सागर को पार करना चाहते हैं अरे सागर के पार करने के लिए कागज की नाव का क्या साथ देगी वो तो डूबेगी और तुम्हें भी डूबोएगी इसलिए कह दिया कि शिवल्लब राज कुमार बिनू मिथ्या सब संसार चड़ी कागज की नाव पे कहो को उत्रियो पार ये बात बीसवी साकी के अंदर कही और आगे एक्कीसवी साकी के अंदर वर्णन करते हुए शेहराई महाप्रभुजी कह रहे हैं कल युग में सब धर्म के द्वारे रोके आई कल युग में सब धर्म के द्वारे रोके आई वल लब खिड की प्रेम की निकस जाए सोई जाए श्री वल लब निकस जाए सोई जाए कल युग में सब धर्म के द्वारे रोके आई कल युग में सब धर्म के द्वारे रोके द्वारे वल लब खिड की प्रेम की निकस जाए सोई जाए श्रीवल लब निकस जाए सोई जाए श्रीवल लब 21 साखी के अंदर श्री हराई महाप्रभु जी इस कलिकाल का दर्शन अपन को करवा रहे हैं कल युग में सब धर्म के द्वारे रोके आए वल लब खिड की प्रेम की निकस जाए सोई जाए श्री हराई महाप्रभु जी कह रहे हैं कि अपनी दश्रा कैसी है बोले इस संसार रूपी कमरे के अंदर काराग्रह के अंदर अपन है बहार निकलने के रस्ते काफी है और इस संसार रूपी काराग्रह से बहार निकलने के रस्ते को अपने मां कहते हैं अलग-अलग प्रकार के मार्ग जो हमें प्रभू के पास ले जाते हैं लेकिन इस संसार रूपी काराग्रह के अंदर रहे अपन जब बहार निकलना चाहें तो क्या दिखें बोले कल्यूग ने सब धर्म के द्वारे रोके जिस भी रस्ते से बाहर निकलना चाहते हैं क्या देखें कि वहीं श्रस्त्र लेके कल्यूग खड़ा है और वापस अपन गए अंदर महाप्रभू जी भी कहते हैं कि सर्व मार्गे सुनश्टेशू कलवच खल धर्मनी आज कलिकाल के अंदर सभी धर्म अपन को दिखते तो हैं पर उनकी दर्शा कैसी है कई बार कहता हूने कि आपको एक नदी पार करनी हो और आप खड़े हो इस तरफ जाना है उस तरफ लेकिन बीच में एक टूटा फूटा लकडी का पूल है और जैसे ही लकडी का पूल देखा आपको लगा कि इस पूल पे चलके मैं सामने पार जा सकता हो लेकिन जैसे ही आपने पूल पे पैर रखा और इतना तूटा-फूटा है कि पैर रखते ही दो चार लकड़िया नीचे गिरी तो आप आगे जाने का साहस करोगे जैसे ही दो कदम आगे आप गए और दो चार लकडे तूटके गिरे और आप साउधान हो गए वापस पीछे आगे आपने जब देखा तो लगा पुल तो है पर उसकी दशा ऐसी जरजरित हो गई है कि उस पे चलके आप पार जाना चाहते हो लेकिन कब डूबो ये कोई जानता नहीं और इसलिए तो कह रहे हैं कि कलियुग में सब धर्म के द्वारे रोके आए क्योंकि देखो कलिकाल के अंदर आपन जो भी कुछ करना चाहेंगे अब जो भी कुछ धर्म का कारे करना चाहो उसके अंदर छे अंग धर्म के बताए गए हैं और ये छे अंग अनुकूल हो तब धर्म सिद्ध होता है लेकिन कलिकाल के अंदर धर्म के ये छे अंग खंडित हो गए है और खंडित हो गए यानि सबसे पहला काल काल यानी देखो ये पूरा काल समय इसको क्या कहते है ये भी धर्म का अंग है और अपने वहाँ एक शास्त्री परंपरा है न कि कोई भी कारे करते हैं तो पहले महूरत निकालते हैं हाई या ना सुनाए का ने बहुत बड़ी है तो अपनको लगे महूरत निकालने की जरूरत क्यों होती है, महूरत क्यों निकालना पड़ता है तो मैं इतना ही आपको कहूं कि जैसे आप कोई अच्छी बात किसी को घर में कहना चाहते हो अच्छी बात भी किसी को कहना चाहते हो लेकिन जिसको कहना चाहते हो वो व्यक्ति यदि मूड में न हो तो आपकी अच्छी बात भी वो मानेगा सबी वेहनों का आंसर आया जो अनुभवी हो वो ही तो कहेंगे तो यदि आप कोई अच्छी बात भी कहना चाहते हो लेकिन उस समय कहते हो कि सामने वाला व्यक्ति मूड में नहीं है या उसका मूड खराब है तो आपकी अच्छी बात को भी वो स्विकार करेगा नहीं लेकिन यदि सामने वाला व्यक्ति बड़ा प्रसंद हो बड़े अच्छे मूड में हो और उस समय शायद कोई मुश्किल बात भी आप उसको कह दो तो मानेगा के नहीं बहुत बड़ी है तो अपन अच्छी बात कहने के लिए भी सामने वाले का मूड देखते हैं यदि मूड अच्छा है तो बात मानेगा मूड अच्छा नहीं है तो बात नहीं मानेगा उसी प्रकार हमारे रुशी मुनी भी इतने सूक्ष्मत है कि उन्होंने देखा कि जैसे व्यक्ती का अच्छा बुरा मूड होता है वैसे काल का भी अच्छा और बुरा मूर होता है और काल का अच्छा मूर यानि महूरत व्यक्ति अच्छे मूर में है और आप बात करोगे तो मानेगा लेकिन मूरत निकालते तो हैं पर संभालते बहुत बढ़ी है और फिर कहते हैं आटला आटला मूरत कड़ाया था है तो जो शूत है तो कल्यूग में सब धर्म के द्वारे रोके आए वल्लब खिड की प्रेम की निकस जाए सोई जाए कल्यूग में सब धर्म के और धर्म के जो छे अंग बताए गए हैं उसमें पहला कहा काल और ये काल भी धर्म के अनुकूल नहीं है ऐसे शास्त्रकार कहते हैं क्यों क्यों क्योंकि देखो ये काल कैसा है यदि आपको कोई भी लौकिक कारे करना है तो आपको फुल सपोर्ट करेगा काल लेकिन जरासा विचार किया कि मैं प्रभू का स्मर्ण करूँ कि प्रभू का नाम लूँ तो ऐसा माहोल खड़ा कर देगा कि चाहके भी आप उसका नाम ले नहीं पाओगे बोले कैसे बोले काल अनुकूल नहीं है तो मैंने पहले ही कहा था कि जैसे आप यदि ठाकुर जी की सेवा कर रहे हो वो कर रहे हो और यदि टीवी देख रहे हो कि कहीं बार गूमने गये हो तो साइद मैच देख रहे हो कि 4 गंटे की जएके 5 गंटे भी आपने देखा तो कोई दिस्टप करने वाला नहीं लेकिन सोचा कि 4-5 गंटे टिवी देखा अब जरा एक माला फेर ले वे और जैसे ही माला फेर ने का विचार किया उसी समय सोते हुए बच्चे जाग गए कोई मिलने के लिए आया जरूरी फोन आ गया आप चाहते हो के प्रभू की सेवा करो आप चाहते हो के उनका नाम लो लेकिन ऐसा माहोल हो जाएग कि आप चाहके भी उनका नाम ले नहीं पाओगे तो कि काल अनुकूल नहीं है दुसरा कहा देश जिस भूमी में अपन हो वो भूमी अनुकूल नहो तो भी कारे सिद नहीं होता आगे कहा द्रव्य यानि भगवत सेवा के लिए भगवत कारे के लिए जो द्रव्य यानि वस गयांदा दी है तो बोले वस्तु लेनी है और यदी वो अच्छी वस्तु बता ऐसे यह नहीं पूझा की सामगरी दो किया दो पूझा की सामगरी मोर्टू है उपने व्यवहर में कर अपने इस पने उप्रता करना चाहते हैं तो द्रवय का अंग भी खंडित आगे कहा करता के अंदर भी अपना भाव आ जाए तो करता पना भी खंडित हो जावे मंतर भी अपन करते हैं लेकिन मंतर के आविनियों कहां करना उसके आधी देवता कौन इत्यादी ज्यान नहों तो उसका भी अर्थ न मिले करम भी यदि शुद्ध भाव से न किया गया हो तो ये छे छे अंग धर्म के खंडित हैं और धर्म के खंडित हैं तो जित्ता जित्ता भी अपन करने का प्रैत्न करें और भटकते जाएं बुली क्यों कई बार अपन को लगे कितना कितना कारे हो रहा है कितना कितना वो हो रहा है ये हो तो रहा है लेकिन यहिराजी कहते हैं क कल्यूग में सब धर्म के द्वारे रोके आए वल लब खिड की प्रेम की निकस जाए सोई जाए और देखो ये कल्यूग क्या है बोले खल धर्म है और खल धर्म है यानि अपने अंदर कैसे प्रवेश चुपके से कर जाता है अपन को पता भी नहीं चलता और जब ये कली अपने अंदर आ गया तो सारे रस्ते बंद हो जाते हैं तो ये दर्शा क्या होई पताया हरियाई जी ने कि अपने कारागरह के अंदर बंद हैं जिसको कहते हैं संसार और जित्ते भी द्वार से बाहर निकलने का प्रयत्न करते हैं उस द्वार पे कल्यूग अपनी पालती मार के बैठा है जैसे निकलने का प्रयत्न करें और वापस कल्यूग को दे के भीतर आमें तो बाहर निकलने का कोई रस्ता नहीं है तो यहां रियाय जी कहते हैं कि पूरे काराग्रह के अंदर सभी द्वार जो हैं भगवत प्राप्ती के या प्रभू के पास आने के वो कल्यूग रोक के बैठा है लेकिन उस काराग्रह के उपर एक खिड़की दिख रही है और वो खिड़की ऐसी है कि जो प्रकाश भी देती है और मार्ग भी देती है और वो खिड़की कौन सी है बोले श्री वल्लब के मार्ग की अपनको लगे कि जहां कल्यूग ने सवधर्म के द्वारे रोके आए जहां प्रभू के पास जाना है और प्रभू के पास जाने वाले सारे मार्ग खंडित हो गए तो ये पुष्टी मार्ग क्या है तो शी महाप्रभु जी कहते हैं जित्ते भी मार्ग हैं वो कौन से जो हमें भगवान के पास ले जावें पर ये पुष्टी मार्ग कौन सा जो भगवान को अपने घर पे ले आवे यदि हमें प्रभू के पास जाना हो तो सारी कठिनाई हमें उठानी पड़े लेकिन यदि भगवान हमें मिलना चाहें तो कोई समश्चा है यदि भगवान अपने पास आने का विचार करें तो कोई समश्चा नहीं है इसलिए कह दिया ये पुष्टी माय तो वो मार्ग है कि जहां भगवान स्वयम आके भक्त के गर पे विराजमान होते है और इसलिए कह दिया कि वल्लब खिड की प्रेम की निकस जाए सोई जाए और श्री महाप्रभु जी का सिध्धान्त भी वो है और देखो महाप्रभु जी ये संसार से बचने का उपाई भी बताते हैं और संसार में रहके कैसे प्रभु में मन लगाया ये युक्ती भी दिखाते हैं बोले क्यों देखो अपन सब कहां रह रहे हैं बोले संसार के अंदर और संसारियों को उपदेश करना है इसलिए श्री महाप्रभु जी ने भी ग्रहस्त आश्रम स्विकार किया क्योंकि जिसने ग्रहस्त का अनुभव किया नहीं है जिसने एक बार बंधन देखा नहीं है तो बंधन से छूटने के उपाय आपको कैसे बता सकता है विचार करना यदि जिसने अनुभव नहीं किया तो उससे छूटने की युक्ति भी वो नहीं बता सकता क्योंकि देखो अधिकतर हैपी मेरेज लाइफ अधिकतर ये सुखी जीवन कैसे जीना ये अपन को वही समझाते है या तो किसी की शादी नहीं हुई या फिर वेरा गेल लिए अधिकतर हो वह एसे टॉपिक पर ज्यादा रिस्क नहीं लेते हैं और इसलिए तो कह दिया कि ग्रहस्तार्श्रम भी शिकार इसलिए किया क्योंकि ग्रहस्तियों को उपदेश देना है क्योंकि ऐसे उपदेश देना बड़र में कहता हूं कि बहुत साल पहले मुझे लड़का मिला था मैंने पूछा क्या करते हो कि मैं पैरेंटिंग के कोर्स कराता हूं मैंने क्या वो क्या होता है बोले मैं जितने भी पैरेंट से उनको ट्रेन करता हूं कि कैसे अपने बच्चों को संभालना चाहिए मैंने का अच्छा उसमें क्या कराते हो बोले मेरे पास कुछ साल पहले फिर से मुझे वो लड़का मिला मैंने कहा क्यों तेरा लाइन कैसे चल रहा है बोले लाइन चेंज कर दिया तो बोले पहले मेरे पास कोई लड़क बच्चे नहीं थे लेकिन तुई तीन सुत्र थे और तीन सुत्र में सब को सिखा था और आज दो बच्चे हो की निकस जाए सोई जाए और ये पुष्टी मार्ग रूपी खिडकी शिमाप्रभू जी ने अपन को ऐसी दे दी है कि ये खिडकी मिले तो खिडकी से सहज रूप से जीव निकल जावे क्योंकि द्वार से निकलने जाएंगे तो वहां कल्यूग पालती मार के बैठा है ले वल्लब खिडकी प्रेम की निकस जाए सोई जाए ये बात यहां 21 वी साखी के अंदर कही और 21 सितिका दर्शन करा के आगे 22 वी साखी का वर्णन करते हुए शेहराजी कह रहे है भगवद भगवदी एक हैं तिन सोरा खोने भववद भगवदी एक हैं दिन सोरा खोने भव सागर के तरन की भव सागर के तरन की नीकी नौका एह श्रीवल लभ नीकी नौका एह भगवद भगवदी एक हैं भव सागर के तरन की नीकी नौका एह श्रीवल लभ नीकी नौका एह श्रीवल लभ नीकी नौका है 22 विसाखि के अंदर श्रे hasiraiji जी कह रहे हैं कि भगवद भगवदी एक हैं तिनसो राखो ने भगवद भगवदी एक हैं तिनसो राखो ने भवसागर के तरन की नीकी नवका है यहां भगवदी के सुरूप को समझाते हुए हरीराई जी कह रहे हैं कि भगवान और भगवदी दोनों में कोई भेद नहीं है बोले क्यों बोले जैसे जब कोई बड़े मिनिस्टर आने वाले हो तो उनसे पहले उनकी पाइलोट कार आती है ने तो पता चल जाए कि हाँ आने वाले होंगे वैसे ही जब अपने जीवन में प्रभू पधारने वाले हों तो प्रभू की पाइलोट कार यानी कौन बोले भगवदियों का संग जब वैश्नों का संग हो जावे जब भगवदियों का संग हो जावे तब मानो अब प्रभू के पधारने की बधाई बैठ गई है आप प्रभू किसी भी खशन मेरे जीव सबीए सके एसी कफ़ा अपनी नहीं है है भगवान शायक हमसे पॉले तो भगवान जो कहना चाहते हैं वो उनका तात्पर समझने कि ख्शमता अपने अंदर नहीं है इसलिए प्रभु भगवदियों से कहते हैं कि देख मैं जो कहूंगा वो न तो ये सुन पाएगा न समझ पाएगा मैं जो कहूंगा वो किस तात्परे से कह रहा हूं वो तात्परे न ये जान पाएगा लेकिन इसकी भाषा में यदि मैं जब समझाना चाहूं तो मैं स्वयम जाके नहीं किसी भगवदी के मुख से किसी को कहता हूँ और भगवदीयों का संग यानी क्या है मैं मेशा कहता हूँ कि भगवदी यानी कौन भगवदी यानि वो भीगे हुए कच्चे रंग के कपड़े की तरह होते है और कच्चे रंग का कपड़ा होता है उसकी एक खुबी होती है कि जिसके पास भी उसको ले जाओ उसका रंग सबको लगता रहता है उसके पास जो जो भी आवे सबको रंग लगावे लेकिन जब रंग लगे तो इतना पक्का लगे कि लाग छुडाओ रंग छूटे ना वही तो भगवदी है और एक शनिक संग मात्र से भी प्रभू के रंग से रंग देवे वही तो भगवदी देखो मैं कई बार कहता हूँ यदि आप कोई बहुत शक्ति शाली व्यक्ति बहुत बड़े पहलवान के पास बैठो तो पास बैठने मात्र से क्या आप पहलवान हो सकते हो कोई बहुत बुद्धी मान के पास जाके बैठ जाओ तो पास बैठने मात्र से क्या आप धनवान हो सकते हो कोई बहुत बुद्धी मान के पास जाके आप बैठ जाओ तो पास बैठने मात्र से क्या बुद्धी मान हो सकते हो बोले नहीं, बोले धनवान के पास बैठने से धनवान नहीं हो सकते बलवान के पास बैठने से बलवान नहीं हो सकते बुद्धिवान के पास बैठने से बुद्धिवान नहीं हो सकते एक भगवदी ऐसा है कि जिसके खशनिक के लिए भी पास बैठ जाओ तो भगवदी होए बिना रहे नहीं सकते उस वैश्णों का रंग लगे बिना आपको रहे नहीं सकता यदि एक्षण के लिए भगवदी का संग जीवन में हो जावे इसलिए कह दिया कि भगवद भगवदी ये एक है और एक है इसका मतलब क्या? नारत भक्ती सुत्र कहता है कि तस्मिन तजने भेदा भावात जब दो में कोई भेद नहीं रहता तब कहते हैं दोनों एक है और दो में कोई भेद नहीं रहता इसका मतलब क्या? कि एक की पीड़ा दूसरा अनुभव करने लगे और उसकी पीडा उसको भी अनुभव हो तब मानो अब ये दो नहीं ये एक है तो भगवदी वही है जो प्रभू के आनंद में आनंदित और जहां प्रभू को लेश मात्र भी श्रम पड़े ऐसा उसको विचार भी आजावे और वो बेचेन हो जावे याद करो जब शिगोकलेश प्रभू के प्रसंग में आता है न कि जब वईश्णों के आगे आपने वईश्णों की बात करी कि ऐसे तादर्शी वईश्णों होते हैं तब सभी वईश्णों ने कहा कृपा करके हमें भी उस तादर्शी वैश्णों के दर्शन कराओ, हम भी जानना चाहते हैं, कि यह तादर्शी जव कैसे होते हैं, तब शिगोकलेश प्रभु ने आ गया करी, जब मेरा जनमोस्व आ रहा है, उस दिन तुम्हें उस तादर्शी वैश्णों के दर्शन कराओंगा, और वा अपने हातों से वैश्णों को परोस रहें और बरोस्ते परोस्ते जब एक जगे आए तो क्या देखा वो वैश्णों फूट फूट के रोने लगा उसकी आंख से चौधार आशू बहने लगे सब वैश्णों निंदा करने लगे देखो कैसा वैश्णों श्री गोकलेश अगट्टे उससों पर रो रहा है सब लोग समझाने का प्रयत्न करें लेकिन उस वैश्णों के आंसू नहीं रुक रहे जब श्री गोकलनाजी ने देखा इतना ही कहा कि वैश्णों तुम घर जाओ तुमसे प्रशाद नहीं लिया जाएगा और जहां ये कहा और उसके लग वैश्णों दिन के दिन आप उस तादर्शी वैश्णों के दर्शन कराओगे लेकिन आपने तो कराओए नहीं तब कुलनाजी ने कहा हो वैश्णों याद है जब मैं परोस्ते हुए जा रहा था और एक जगे आके खड़ा हुआ और वो वैश्णो रोने लगा था वैश्णो ने कार उसे कैसे बूल सकते हैं इतने बड़े उस्सव में वो अफ्षुगन कर रहा था रो रहा था बोले वही तो तादर्शी जन था सब लोग कहने लगे आप कैसे आग्या कर रहे हो वो वैश्णो जो उस्सव में सभी आनन्दित हो रहे थे वहाँ वो रो रहा था और आप कह रहे हों कि वो तादर्शी जन जब शीगुकुल नाजी ने कही वो निश्किंचन वैश्णो था और उस दिन जब ठाकुर जी को भोग धर के आया तो उसके पास ठाकुर जी को भोग धरने के लिए कोई सामगरी भी ना थी सूकी रोटी और नमक ठाकुर जी को भोग धर के वो आया था और यहां अनेक परकार की जब सामगरी देखी महाप्रशाद में तो उसका रदे द्रवित हो गया कि जो वस्तु में अपने प्रभू को नहीं अरोगा सकता वो मुझे लेने का क्या अधिकार है लेकिन ना कह दूँ या उड़ जाओंगा तो प्रभू को श्रम पड़ेगा इसलिए लिया भी नहीं जा रहा था और सहा भी नहीं जा रहा था और जब श्रीगोकुल नाजी ने देखा उसके पीड़ा को समझ गए और कहा तो घर जा क्योंकि प्रभू के सुख के विचार में जो सुखी हो और प्रभू के श्रम के विचार मातर से जो विचलीत हो जावे वही तो तादर्शी है क्योंकि जिसमें प्रभू में कोई भेद नहीं रहा तसमिन तजने बेदा भावाद और इसलिए कह दिया भगवद भगवदी एक हैं तिन सो राखो ने देखो कहा कि भगवद भगवदी एक हैं तिन सो राखो ने और ऐसे भगवदी का संग हो जावे तो सदा उनसे प्रेम बना के रखना सदा उनको अपने मन में बसा के रखना क्यों कि प्रभु उनकी आड़ी से तुम से रीजेंगे प्रभु उनकी आड़ी से कृपा करेंगे इसले कह दिया कि भगवद भगवदी ये एक हैं तिन सो राखो ने भवसागर के तरन की नीकी नवका ए और मैं तो हमेशा प्रवचनों मैं कहता हूं कि ये भगवदी जन या हमारे प्रभु के नेत्र और जब आप चलते चलते जा रहे हो और रस्ते में कोई वईश्नों मिल जावे तो ये मस सोचो के वईश्नों मिले ये मानों ये तो प्रभु के नेत्र हैं और मार्ग में चलते चलते वईश्नों मिले तो मानों आज प्रभु ने अपने कृपा द पता कब चले और तब प्रभू ने भी कहा कि जब भोग सरा के प्रशाद लेने बैठो और उसी समय तुमारे घर में कोई अनायास वैश्णव आ जाए तो मानो आज में प्रेम से अरोगा हूँ और वैश्णव आके महा प्रशाद लेवे घर पे तो मानो आज में प्रेम से अरोगा हूँ क्योंकि प्रभू भी कृपा उस वैश्णों के रूप से आके अपने पर करते है इसलिए कह दिया कि भगवद भगवद ये एक है तिनसों राकों ने भवसागर के तरन की नीकी नवका है और ऐसे भगवदियों से नहें रखो क्योंकि भवसागर को तरने की सबसे उत्तम नवका हो तो ये नवका ये भगवदियों का संग है ये बात यहाँ पे कई और आगे 23 साकी का दर्शन कराते हुए हरियाई जी कह रहे है वल लब कल्प द्रूम फल्यों फल्य लाग्यों विठलेश वल लब कल्प द्रूम फल्यों फल्य लाग्यों विठलेश शाखा सब बालक भये शाखा सब बालक भये पारिन पावत शेश श्री वल लब पारिन पावत शेश वल लब कल्प द्रूम फल्यों आगे अब ये साइड वाले काएंगे वल लब कल्प द्रूम फल्यों आगे अब ये साइड वाले काएंगे वल लब कल्प द्रूम फल्यों आगे शाखा सब बालक भये शाखा सब बालक भये तांगो पारिण पावत शेश शिवल लब पारिण पावत शेश शिवल लब श्री वल्लब परनफावत से तेस्वी साकी के अंदर हरीराई जी कह रहे हैं कि श्री वल्लब कल्प दुरूम फल्यो फल लाग्यो विठलेश शिवलब कल्प द्रूम फल्यो फललागयो विठलेश शाखा सब बालक भए ताको पार न पावत शेश शिमाहप्रभुजी कौन है तो हरियाई जी कह रहे हैं कि शिवलब कल्प द्रूम फल्यो जिस जिसके मुख में शिवलब का नाम आवे जिन जिन के घर में भी श्री वल्लब बिराजें मानो वो वल्लब कौन है बुले स्वयम कल्प वरुक्ष है और कल्प वरुक्ष किसको कहते है कि जिसकी च्छाओं में बैठो तो च्छाओं में बैठने वाले के सारे अलोकिक मनुरत पूरे करे उसी को तो कहते हैं कल्पवरुक्ष और साथ दिन तक आप भी इस पंडाल में बैटे हो तो जब शी महाप्रभु जी यहां पधार गए उस दिन से ये पंडाल पंडाल नहीं तो कल्पवरुक्ष बन चुका है और आप कल्पवरुक्ष की च्छाओं में बैठे हो और कल्पवरुक्ष किसको कहते हैं कि जिसकी च्छाओं में बैठे और च्छाओं में बैठने वाले के सारे मनुरत पूरे करे उसको कहते हैं कल्पवरुक्ष और कहते हैं ये वल्लब कैसे हैं बोले वल्लब कल्पद्रूम फल्यो और उस कल्पवरुक्ष के उपर सुन्दर लगा हुआ मदूर फल यानि कौन फल लाग्यो विठलेश शिगुसाई जी प्रभूचर्ण यानि इस कल्पवरुक्ष के उपर लगा हुआ मदूर फल शाखा सब बालक भय बोले उसी कल्पवरुक्ष की अलग अलग शाखाएं और जिस भी वल्लब के सानिद्ध में अपन बैठे हूँ तो हर्याइजी कहते हैं उपन उस कल्पवरुक्ष की झाओं के अंदर ही बैठे हुआ और शिमहाप्रभुजी का फुरा परिवार भी कैसा शिगोपिनाजी के जिनके लिए स्वयम पुर्शोत्तम सहस्तनाम की रचनाशी महाप्रभू जी ने करी शिगुसाई जी प्रभूचन जिनोंने ये पुष्टी मार्ग रुपी सुरेक चित्र के अंदर सुन्दर रंग भरे सातो लाल जी शिगुसाई जी जिनको स्वयम शिनाजी ने कहा मुझे आपका घर देखने आना है और जो चोटे से बालक की तरह शिनाजी को अपने कंधे पे उठाके पधरा के गए शिगुविंद राय जी ऐसा ताप ऐसी सेवा का ताप के आपका ब्याथा बरात निकलने वाली थी उस समय भी सेवा में ऐसी रुची ऐसी रुची के बिलाब करने लगे और कहते हैं कि शिगुसाई जी ने भी कहा बाबा अब सेवा में पधारो बरात बात बे निकलेगी ऐसी सेवा रसिकता शिवाल कृष्टन लाल जी आजीव लोचन जी कि जिनके तरह शिना जी ने अपने नेत्र चाहे शिगुकलेश प्रभु चतुत लाल जी माला तिलक के रक्षक और आज जो भी वारता साहिते अपन पढ़ते हैं वो भी शिगुकलेश प्रभु की महद कृपा अपने उपर पंचम लाल जी शिरगुनाज जी जिनोंने शिगुसाई जी का परिचय अपन को नाम रतना ख्यान सोत्र के द्वारा कराया चटे लाल जी एदुनाज जी जिनोंने वल्लब दिक विजय के द्वारा शिमाहप्रभु जी के जीवन को गोटित किया इंशाम लाल जी, शिमित भागव जी के ऊपर ऐसे अदभूद अर्थ आपने प्रगट किये, और कहते हैं ये सभी बालक कौन हैं, उल्जी महाप्रभूजी के ही रूप, देखू कहेते हैं शिरिवलस इतने रूप से बिरास्ते हैं, और इतनी जगे श्री महाप्रभुजी की नित्य उपस्तिती होती है सबसे पहले कहा कि जहां जहां भी श्री महाप्रभुजी के बैठक जी बिरास्ते हैं वहां वल्लब प्रगट बिराजे जहां जहां महाप्रभुजी के गरंत बिराजे वहां प्रगट वल्लब, जहां जहां हस्ताक्षर विराजे, वहां वहां प्रगट वल्लब, जहां जहां श्री वल्लब के गरंथ विराजे, वहां प्रगट वल्लब, जहां जहां गले में कंठी, वहां वल्लब, जहां जहां आठ में जपमाला, वहां वल्लब, और जहां जहां वल्लब कुल क बालक भी विराजे महां भी वल्लब की नित्य उपस्तिती माने गई है। क्योंकि उनके प्रती निधी के रूप से ही को भी आचारे पदारते हैं अपने बल्बूते पे नहीं। इसलिए इतनी जगे शिवल्लब की नित्य उपस्तिती मानी गई है। और जब शी वलब के सानिध्य में रहें, तभी तो जीव आनंद में रह सकता है। वल्लब नाशर्ण जय रहिये आनंद माँ सेवु सदा हो तो, सेवु सदा हो तो, ब्रजना दणे मागु ए टिलू, शिवल्लब नाशर्ण जय रहिये आनंद माँ सेवु सदा हो तो, सेवु सदा हो तो, ब्रजना दणे मागु ए टिलू, शिवल्लब नाशर्ण जय रहिये आनंद माँ वल्लब नाशर्ण जय रहिये आनंद माँ सभी की दालियां भाव से वल्लब नाशर्ण जय रहिये आनंद माँ तन मन ना दोश जाए वैश्णव नो संग थाए तन मन ना दोश जाए मित्या प्रपंच मारा जाए टड़ी मागुए टिलोश वल्लब ना शर्णे जै रहिये आनंद माँ एक साथ आलिया, एक साथ आलिया, एक हो गोविन्द ना गून गाओ, पिजे हूं कदी न चाओ मने, वो कुल मवास मने आपोहने मागूए टिलुष वल्लब नाशर्न जय, रहिये आनंद माँ सेवुस नाहुतो, सेवुस नाहुतो, रजना दड़े मागूए टिलुष वल्लब नाशर्न जय, रहिये आनंद माँ सभी की तालिया भाव से सेवुस नाहुतो, सेवुस नाहुतो प्रेम थी हुँ लागूपाय, सेवुस नाहुतो, प्रेम थी हुँ लागूपाय, सेवुस नाहुतो, रहिये आनंद माँ वल्लब नाशर्न जय, रहिये आनंद माँ जयुो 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 कर्जब अभीमान आपो वी रह नुदान कर्जब अभीमान आपो वी रह नुदान दस केरी दासे प्रभु जाने खरे मागु एट लुशन वल्लब ना शर्णे जै रहिये आनंद मान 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 वैष्णव नो संग थाए तनमन ना दोश जाए वैष्णव नो संग थाए तनमन ना दोश जाए मिध्या प्रपंच मारा जाए टने बान वेष्णव ना शर्णे जै रहिये आनंद मान वल्लब ना शर्णे जै रहिये आनंद मान वल्लाव कल्प दुमें फल्यों वल्लाजों विठ्छले साखा सब बालक्यू भयेता को पारन पावत से इस्ता को पारन पावत से शिवल्लब आवत में सुने कछु नियरे कछु दूर इन पलकन सोमत जारी हो अज कल यन की दूर शिवल्लब आज कल यन की दूर शिवल्लब कल यन की दूर वल्लब नाशर्ण जय रहिये आनंद माद सबी अपना स्थान घंड करने में शिवल्लब कल्प द्रूम फल्यो फल लाग्यो विठलेश शाखा सब बालक भय ताको पार न पावत शेश और वही वस्तु यहां शेहराय महाप्रभू जी ने अपन को उद्लाइटित करके बताई कि इस कल्पवरुष की छाओं के अंदर अपन आजामें कल्पवरुष की निश्रा के अंदर अपन आजामें तबी सारे अलोकिक मनुरत पूर्ण होते हैं यह बात तेवी से साकी में श्रवन करें के आगे चौबीस वी साकी का दर्शन करें कि जिसके अंदर अहिराय महाप्रभू जी कह रहे हैं जया है वल लब आबत मैं सुने कछुनियरे कछुदू वल लब आबत मैं सुने कछुनियरे कछुदू पलकन सौमक झार हो पलकन सौमक झार हो व्रजगलियन की धूर श्रीवल लवर व्रजगलियन की धूर वल लब आबत मैं सुने वल लब आबत मैं सुने कछुनियरे कछुनियरे व्रजगलियन की धूर श्रीवल लवर व्रजगलियन की धूर श्रीवल लवर व्रजगलियन की धूर श्रीवल लवर व्रजगलियन की धूर 24 साखि के अंदर श्रीवल की धूर श्रीवल लवर व्रजगलियन की धूर व्रजगलियन की धूर के सामने स्वयम शिवल्लब पधार है और ये साकी ऐसी है कि जिसमें शिवल्लब पधार रहे है ये संकेत हरीराय जी को मिले है देखो कई बार क्या होता है कि जब प्रियतम संग हो तो युग युग जितना समय भी एक ख़ण के अंदर कट जावे लेकिन प्रियतम जब आने वाले हो और उसकी प्रतिक्षा कर रहे हो तो एक एक ख़ण ऐसे बीता है कि मानो एक एक युग बीत रहा हो और जब श्री हरीराय जी कोई संकेत मिला कि श्री वल्लब उनको मिलने पधार रहे है श्री वल्लब उनके सामने पधार रहे हैं और कैसी दश्रा हरी राय जी की हुई कि वल्लब आवे आवत मैं सुने कच्छू नी अरे कच्छू दूर जब प्रियतम की पतिक्षा अपन कर रहे हो पता चले कि बिलकुल पास आ गए है और वहीं समाचार आवे के न अभी थोड़े दूर है और जैसे सैयोग वियोग सैयोग वियोग जब पता चले के पास आ गए है तो सैयोग की अनुभूती होने लगे वहीं पता चले ने अभी थोड़े दूर कहीं अटके हुए फिर से वियोग का अनुभव हो और कई बार कहते हैं न कि प्रभू के दर्शन में शायद जो सुक मिले उससे भी अधिक सुक प्रभू की प्रतिक्षा में है प्रभू के लिए तडपने में है प्रभू के लिए व्याकुलता में है कहते हैं ने कि एक संत हुए जो पूरी जिन्दगी प्रभू को खोचते रहते कि मेरे प्रभू कहां है मेरे प्रभू कहां है और बिलकुल गोपियों की तरह व्रुक्षों से रदे से लग-लग के और कहते कि मेरे प्रभू का रस्ता बताओ मेरे प्रभू कहा है जैसी दर्शा उन गोपियों की हुई थी वैसी दर्शा उन संत की हो गई एक एक व्रुक्षों से बजमें जाके पूस्ते कि मेरे प्रभू कहा है मेरे प्रभू कहा है प्रबु कहीं न मिले लेकिन वो कभी कहते हैं कि एक बार जब वो ढूनते ढूनते जा रहे थे तो एक सुन्दर घर उनको दिखा कि जिसमें लिखा था कि भगवान यहां पे रहते हैं देखते ही एक बार तो नाच उठे देखते ही एक बार तो नाचने लगे कि वर्षों तक मैं जिन के लिए तडपा वर्षों तक प्रहत न करता रहा कि वो मुझे कब मिले और आज मेरी यात्रा का अंत हो गया जिनकों में खोज रहा था जिनकों में ढूण रहा था वो मेरे सामने उसी भवन के अंदर रहते हैं और नाचने लगा और प्रसन्नों के जैसे ही दोड़ने लगा उसकी यात्रा वहीं पैर थंबित हो गया बोले क्यों दोगड़ी सोचने लगा कि जब तक मिले न थे तब तक उनके लिए रोता था उनके लिए तडपता था जिवहा उनके अलावा किसी का नाम लेने को तयार नहीं थी खा रहा हूं पी रहा हूं कुछ भी कर रहा हूं तो यही पतिक्षा रहती थी कि मेरे प्रभू कब मिलेंगे मेरे प्रभू कब मेरे पास आएंगे मेरे प्रभू को मेरी याद कब आएगी लेकिन एक बार मैं अंदर चला गया और हो सकता है कि जिन प्रभू को खोज रहा था वो प्रभू अंदर ही रहते हो और एक बार प्रभू मिल गए एक बार प्रभू से मैं मिल चुका हूँ मिलाप हो गया तो फिर क्या इन आँखों में वो प्रतिक्षा रहेगी कि जो प्रतिक्षा पहले थी ये आँखें बाद में उनको याद करकर कि क्या वैसे ही आँख आशू बहाएंगे कि जो पहले बहाती थी ये नैन जैसे उनके लिए बार-बार तडपते थे चार और उनी को खोजते थे क्या ऐसी तडप इन नैनों के अंदर है एक बार शायद मिलन हो भी गया एक बार प्रभू मिल भी गये लेकिन मिलने के बाद मिलन के सुख के बाद वो वियोग का सुख कैसे मिलेगा कि पल-पल उनके लिए तडपना पल-पल उनके दर्शन के लिए आंसु बहाना पल-पल उनहीं की पतिक्षा करते रहना वो तडप नहीं रहेगी और जब बरसों से जिन प्रभू को ढून रहा था रो रहा था उनके लिए उनके दर्शन के लिए व्याकुल था लेकिन आज उनका पता भी मिल चुका है लेकिन जैसे ही देखा के सामने के गर में प्रभू रहते हैं उसने अपना चेहरा गुमा लिया और हे प्रभू कहां हो हे प्रभू कहां हो कहते अलग रस्ते पे चलने लगा क्योंकि प्रभू के लिए तडपने में मजा जो है वो शायद मिल के मजा हो के न हो प्रभू के लिए रो के जो आनन्दा आता है पल-पल उसी का स्मर्ण पल-पल उसी का चिंतन एक-एक स्वास भी उनके नाम के संग जब आ रही है वो तडप मिलने के बाद रहे के न रहे कौन जाने और रस्ता बदल के अलग रस्ते चलने लगा वैसे ही कहने लगा हे प्रभू कहां हो हे प्रभू कहां हो क्योंकि कई बार उनके लिए तडप के जो आनन्दावे वो शायद मिल के रहे के न रहे बचार करो इसलिए तो कहते हैं कि वल्लब आवत मैं सुने जब दला जी को वल्लब में संकेद दिया कि इसी जरोके के सामने वाले राजमार्क में तुम्हें मिरे दर्शन होंगे पूरा दिन दल्लब जी वहीं पे बैठे रहते कि मेरे वल्लब कब आवे मेरे वल्लब कब पधारे ऐसी दरशा हो गई कि रात को सोते हो जरास आवाज आवे उठके भागे कहीं मेरे वल्लब तो नहीं आगे भोजन कर रहे हो जरासी आहट हो उन्हें लगे मेरे वल्लब तो नहीं आगे भागते हुए जामे और ऐसी दर्शा जब दमलाजी की हो गई कि मेरे वल्लब कप पधारेंगे मेरे वल्लब का पधारेंगे लेकिन एक दिन जब भाईयों के अंदर संपत्ती का बटवारा हो रहा था और जब भाईयों में संपत्ती का बटवारा हो रहा था उसी समय सामने के राजमार्ग श्री वल्लब पधारें और जब ये बधाई मिली दमला जी ने कहा अरे जिसकी पतीक्षा युगों से कर रहा था आज वो मेरे सामने आ गए और जान ज़रोके में से शिवल्लब के दर्शन करे भाई सब कहने लगे अरे संपत्ती का बटवारा हो रहा है कहा जा रहे हो उन्होंने कहा कि आज संपत्ती का बटवारा हो रहा है जो तुमारे भाग का था तुम्हें मिल गया और जो मेरे भाग का था वो मेरे सामने आ रहा है मेरी संपत्ती मेरा सर्वस मेरा दंत मेरे सामने आ रहा है और सीधे जरोके से छलांग लगाई श्रिवल्लब के चरणों में आके गिरे और फिर मुड के कभी नहीं देखा श्रिवल्लब के संग ही हो गए इसलिए कह दिया कि श्रिवल्लब आवत मैं सुने कछू नियरे कछू दूर इन पलकन सों मग ज़ार हूं वर्जगरियन की दूर और देखो वल्लब पधार ने ये संकेत तो मिले लेकिन कभी लगे दूर हैं कभी लगे पास हैं ऐसा क्यों होता है ये जो पत के जिसमें वल्लब चलके अपने जीवन में पधारने वाले हैं कभी लगे के पास आ गए कभी लगे दूर हो गए कभी-कभी जीवन में देखो ये दोनों अवस्थाएं अपन अनुभाव करते हैं जब रदे में आनंद आने लगे जब रदे में प्रभू के गुणगान करने का सुख पराप्तो होने लगे जब प्रभू के गुणगान का मन हो तब लगो लगे के वल्लब पास है लेकिन जब संसार हावी होने लगे तब मानों के वल्लब थोड़े दूर है तो ये निकटता और दूरी का एहसास दिन भर में रोज होता है के नहीं होता है कुछ खशन ऐसी आती हैं लगे प्रभू पास है ये पत कौन सा है? ये पत है अपने आध्यात्मिक यात्रा का पत कौन सा पत है? अपनी आध्यात्मिक यात्रा का पत और कहते हैं जब उसमें चलके अपने वल्लब हमें मिलने के लिए पधारते हैं तो कभी आपकी गती मंद हो जाती है, कभी गती शिक्र होती, ऐसा क्यों? तो हमारे भगवदी जन अर्थ करते हैं, कि एक बार वल्लब ने जब अपन को शर्ण में लिया, तो अपने जिते भी दोश हैं, जाने अंजाने में हमसे जो भी अपराद होते हैं, वो सारे अपराद कंकर और कांटे बनके अपने उस आध्यात्मिक पत के उपर विखर जाते ह और जब अपने प्रभू हमें मिलने के लिए आवें, तो अपने किये हुए अपराद ही कांटे के रूप से आपके चर्णों में श्रम देते हैं, और उनकी गती मंद हो जाती है, क्योंकि प्रभू कहते हैं कि देख तु जैसा है, वैसा मैंने तुझे अपने शर्ण में लि और शर्णागत जीव जब अपने अपराद करते हैं, तो अपने किये हुए अपराद अपने आध्यात्मिक पत पे कंकर और कांटे बन के बिखर जाते हैं, अब देखो ये आध्यात्मिक पत और आध्यात्मिक पत के ऊपर चलना यानि क्या, मैं कई बार अपने प्रभचनो मैं कहता हूँ कि देखो अपने वाँ कहते हैं तो प्रभू तो कहते हैं जब भी मैं मिलता हूँ अपनी कृपा से मिलता हूँ और यदि कृपा से ही मिलने वाले हैं तो जो भी साधन अपन करें वो साधन से तो मिलने वाले हैं तो फिर साधन क्यों करना तो देखो अपने आध अपने और प्रभू के रस्ते पर जो जो भी अपने अपराद है वो कंकर बनके काटे बनके बिखरते हैं और साधन करना यानि अपने पत को बुहारते रहना क्योंकि जब प्रभू आमें तो प्रभू के चर्णों में श्रम न पड़े काटे न लगे तो जब जब भी अपन साधन करते हैं तो साधन क्यों करते हैं अपने पत को बुहारने के लिए मैं कई बार अपने प्रवेचनों में कहता हूं के पत को बुहारना यानी क्या मैं कई विंदावर में था कई बार कहता हूं विंदावर में कई था मैं कथा चल रही थी है और थोड़ा समय था मैं निकल गया कोई आश्रम था बढ़िया मैं वहां जाके एक वुरुष के नीचे बैठा सामने चोटा सा मंदिर था और मंदिर के बाहर ऐसी संदर माखन जैसी रज मैं बैटे बैटे देख रहा था कि वहां जो कोई एक सेवा करत बार बार आवे और अपनी बुहारी से पूरी रज को इतना संदर जाड़े इतना संदर लेकिन दो मिनिट हो कोई वहां से चल के जाए उसके पैरों के निशान पड़े न वो किसी को रोके न वो किसी को टोके जाके फिर से उस पत को उस रेत को संदर बुहारे और ऐसी संद मैं दो गंटे तक बैठा रहा और दो गंटे के अंदर सो डेर सो लोगों वहां से गुज़रे उसने किसी को रोका न किसी को टोका बार-बार रेत बिगरे और वह जाके रेत को समारे और जाते जाते मुझे लगा कि अब गोधुली बेला होने वाली है और प्रभू तो ये गोधुली बेला में या ब्रज में रोज गईया लेके वापस वज में आते हैं अब गईया लेके आने का समय प्रभू को हुआ लेकिन ये व्यक्ति ऐसे अपने पत को सवा दुनुआ कांच वेसे जब भी वो मिलेंगे तो उनकी त्छासर अैंगे उनकी क्रपांसे गलेंगे लेकिन अपने पत और चुन思 इसलिए कह दिया कि श्री वल्लब आवत मैं सुने कछू नीरे कछू दूर इन पलकनसों मगजार हूं बजगरियन की दूर और हिराई जी कहते हैं कि देखो मेरे वल्लब जब जीवन में पधारते हैं कभी लगे पास हैं कभी लगे दूर हैं लेकिन देखो अपन जो साधन करते हैं ससंग करते हैं माला करते हैं तो उससे तो अपन ने कंकर और कांटे बुहार दिये लेकिन बाहर के अपराद है न वो कांटे और कंकर बनके और भीतर के दोश हैं वो छोटी छोटी कणी बनके इस पत पे बिखरते हैं तो हिराय जी ने कहा कि जब मेरे श्री वल्लब पधारे हैं, तो मेरे वल्लब के चरणारविन तो ऐसे कोमल हैं, कि जरासी रज की कणिका भी प्रभू के चरणों में लग जावे तो श्रम हो जावे, तो बड़े बड़े काटे कंकर तो बुहारी से बुहार सकते हैं, लेकिन छोटे छोटे अपराद रूपी जो जीनी-जीनी कणिका है तो उसे बुहारने के लिए बुहारी भी सूक्षम चाहिए तो हिराई जी कहते हैं कि जिस पत्पे मेरे वल्लब पधारने को तैयार हुए हैं तो छोटी-छोटी रज की कणिका भी मेरे वल्लब के चर्णों में चाहता हूं कि जिस पत्में मेरे शुवालाप भाड़ते हैं एक पनी पद्री ने इस वस्तों को अपने पद में कहा है कि इसे साकी के अनुरू कर दो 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 कर पलकन सौमग जारू या मगमे मेरो प्यारो जावत है या मगमे मेरो प्यारो जावत है तन मन जो बन बारू तन मन जो बन बारू पलकन सौमग जारू पलकन सौमग जारू तन मन जारू सेट सबारू चबर नुरामू सेट सबारू चबर नुरामू मदूर मदूर सुर्गामू मदूर मदूर सुर्गामू तन मन जारू तन मन जारू तन मन जारू हस हस कंथ लगावू पलकन सौमग जारू पलकन सौमग जारू या मग मेरो प्यारो आवत है या मग मेरो प्यारो आवत है तन मन जो बन वारू पलकन सौमग जारू पलकन सौमग जारू पलकन सौमग जारू जामक में मेरो प्यारो आवत है तन मन जो बन वारू और वही वस्तु अहिराई जी ने कही श्री वल्लब आवत मैं सुने कचू नियरे कचू दूर इन पलकन सौमग जारू हों बज गलियन की दूरू जोवीस पी साकी में श्रवन करके आगे पचीस पी साकी का श्रवन करें जिसके अंदर र्याय महाप्रभू जी अपने इसने की बात करते हुए आगे कह रहे हैं कृपा सिंदू जल सीचिके राक्यो जीवन मूँ कृपा सिंदू जल सीचिके राक्यो जीवन मूँ प्रेम बाग के फूल श्रिवल लब प्रेम बाग के फूल कृपा सिंदू जल सीचिके राक्यो जीवन मूँ कृपा सिंदू जल सीचिके आगे प्रेम बीना मुर्जात है प्रेम बाग के फूल श्रिवल लब प्रेम बाग के फूल श्रिवल लब यान श्रहराय महल प्रभुजी आपने रदय की पीडा रदय की तडप रदै का प्रेम श्री वल्लब के प्रति व्यक्त करते हुए कह रहे हैं कि कृपा सिंधु जल सीच के राख्यो जीवन मूल बोले श्री वल्लब कैसे हैं बोले कृपा के सागर और हम जीव कैसे हैं बोले ऐसी सरीता के जो बहरई है क्यों? क्योंकि सागर में मिलना चाहती है देखो जगत की जित्ती भी सरीता हैं जगत में जित्ती भी नदियां हैं बह रही हैं क्यों? क्योंकि सागर में मिलना चाहती है कहां मिलने के लिए बह रही है? सागर और नदियों का सबसे परमफल भी वही है कि सागर में मिल जावे लोग नदियों को पूछे अरे सागर में क्यों मिलना चाहती हो सागर में मिलने के बाद तुम्हारा नाम अगंगा नहीं रहेगा सागर में मिलने के बाद तुम्हारा स्वाद मीठा नहीं रहेगा सागर में मिलने के बाद तो सागर से मिलने बहती है लेकिन कई नदी ऐसी है जो सागर से मिलने के लिए बहतो रही है लेकिन रस्ते में रेगिस्तान आजाता है और रेगिस्तान यानी क्या ये संसार रेगिस्तान यानी क्या संसार और जब वो नदीया सागर को मिलने के लिए निकलती है और बीच में संसार का रेगिस्तान आता है तो उस रेगिस्तान की गर्मी से वो सरीताएं सूक जाती है और सरीताएं सूक जाती है तो सागर से मिलने के लिए जो वेग चाहिए वो वेग सरीताओं में रहता नहीं है और आज वही दर्शा अपनी है है ऐसा लगता नहीं है सागर से मिलना चाहते तो हैं सागर से मिलने का प्रैत्न करते तो हैं लेकिन आके कहीं न कहीं बहुत बढ़िया अटक जाते हैं कहीं न कहीं अटक जाते हैं आगे जा नहीं सकते आगे बढ़ नहीं सकते तो कहते हैं कि जब सरीता सागर को मिलने के लिए यत्न करती है, जब सरीता सागर को मिलने के लिए जाती है, लेकिन जा नहीं पाती, रस्ते में आये रेगिस्तान के अंदर जब वो सूक जाती है, तो देखो, जो सरीताएं सागर को मिलने के लिए तड़प रही हैं, तो वो सागर के मन में क्या सरीताओं को मिलने की तड़प नो होगे जो सरीताएं सागर को मिलना चाहती हैं लेकिन मिलने जा नहीं सकती तो क्यों सागर ना उनको याद करें तो देखो जब ये सरीताएं सागर को मिलने के लिए बहती हैं जाती हैं लेकिन संसार के रेगिस्तान में जब उनका जल सूक जाता है तो आगे जा नहीं पाती और इतना वियोग होता है, इतना ताप होता है कि हे कृपा सागर, हम तो आपको मिलने के लिए निकले लेकिन दस्ते में ही संसार के ताप में सूक गए आपकी और आ नहीं सकते, हम तो आपकी और नहीं आ सकते लेकिन क्या आप हमारे पास नहीं आ सकते तो क्या सागर को भी उन सरीताओं के पास जाने का मन होता होगा के ने जो सरीताओं सागर को मिलने के लिए टडपती है जो सरीताओं सागर को मिलने के लिए बहती है लेकिन जब रस्ते में अटक जावे तो क्या सागर के मन में भी करुणा नहीं आती होगी कि वो तो नहीं आ सकती पर मैं उनके पास जाओ तो क्या सागर्भी सरीता को मिलने जाता है जाता है वो लेख कैसे जब सरीता मिलने के लिए बहती है लेकिन उनका जल सूक जाता है और विलाब करती है कि देखो हम तो आपको मिलने के लिए आए पर संसार के ताप में सूक चुके हैं अब तो हम आपके पास नहीं आ सकते पर क्या आप हमारे पास नहीं आ सको और जब संसार के ताप में सूकी हुई सरीताओं की पुकार वो सागर सुनता है सागर विचार करें मैं तो नहीं जा सकता पर क्या करूँ कि वो सरीता मुझ तक आपावे तो वही सागर का जल बादल बनके जाता है सरीताओं के उपर और जाके इतना बरस्ता है इतना बरस्ता है कि सू की सरीता के अंदर बहार आती है और बहार का रूप लेके बहती-बहती जाके वो पुना सागर से मिल जाती है वैसे यह ससंग सरिता के अंदर शी वनलब तो कृपा सागर है और हमारी दरशा उस सरिता की तरह है जो वनलब को मिलने के लिए बहती तो है पर इस संसार के रेगिस्तान में आके उसका जल सूक जाता है और निश्चित हम सरीताओं ने विचार किया होगा कि प्रभू हम तो आपके पास आ नहीं सकते क्या आप हमारे पास ना आओ और वो कृपा सुन्धू के मन में उस क्रपा सिंधू रूपी वललब के मन में हम सरीताओं के लिए करुणा जागी और ये ससंग रूपी बादल बनके यहां पे आए कि ऐसे बरसें ऐसे बरसें कि इन सूकी सरीताओं के अंदर इतना प्रेम का बहार आवे कि बहते बहते जाके उस रसागर से मिल जाओं और वही तो उसकी फलरूपता है इसने कह दिया कि कृपा सिंधू जल सीच के राख्यो जीवन मूल कहते हैं कि जब किसी से मिलने की तडप होती है तो ये विरह भी एक प्रकार की बेल होती है जो रदय में जागती है और गोपिया कहती हैं प्रभू कि हमारे रदय के अंदर आपको मिलने की एक विरह लता जाग रही है जैसे बाहर कोई लता हो तो उसका जल का सिंचन करें तो वो बढ़ती है और हमारी लता ऐसी है कि आँ अश्रुजल का सिंचन जित्ता करे उत्ती बढ़ती है जब बार की लता को सुरज का ताप मिले तब वो पल्लवी तो हो और हम जब आपके वियोग के अंदर तपें तब ये पल्लवी तो होती है लेकिन जब तक ये सरीता ये लता को सचे अर्थ में बुरुष्टी भी मिले ताप भी मिले लेकिन उसके मूल में सिंचन नहो तो उग नहीं पाती लेकिन कहा कृपा सिंदु जल सींच के राख्यो जीवन मूल स्नेह बिना मुर्जात है प्रेम बाग के फूल याहिराई जी कह रहे हैं कि देखो श्री वल्लब तो उस वैद की तरह है और वैद की तरह है और इसलिए अपने जित्ते भी पुष्टी सुष्टी वाले जीवन ये हरे की नाड़ी हमारे श्री वल्लब बहुत अच्छी तरह जानते हैं और बहुत अच्छी तरह जानते हैं इसलिए किसको, कब, कितना देना ये वललब को बहुत अच्छी तरह पता है अलोग की खितामे हम सब जानते हैं हम सब प्रहुट न करते हैं लेकिन वललब के हाथ में हम सब की नाड़ी है और नाड़ी है तो जिस वस्दू के लिए अपन तैयार न हो वो वस्तु अपन को मिल जावे तो क्या जील पावे आ के ना तो बोलो जिस वस्तु के लिए अपन तैयार नो हो वो वस्तु हमको मिल जावे तो अपन जील न पावे इसलिए अजयाई जी कहते है कि वल्लब के हाथ में सब की नाड़ी है और वल्लब जानते हैं कि जब जीव का अधिकार सिद्ध हो, जब जीव के अंदर पात्रता आवे, तबी उसको वो वस्तु प्राप्त होती है और मैं अपने प्रवचनों में ये वाक्य बार-बार कहता हूँ, कि आध्यात्मिक पत का सबसे बड़ा सनातन सत्य ये है, कि जिस वक्त, जिस समय, जिस वस्तु के योग्य अपन हो जाते हैं, तो वस्तु कहीं से भी हमको मिले बिना रहे नहीं सकती, पर अभी तक वस्तु मिल तो प्रभू को फरियाद न करें, ये माने अभी तक वस्तु पाने की योग्यता नहीं आई, क्योंकि तैयारी नहीं होगी और वस्तु मिल जाएगी, तो जील नहीं पाओगे, अभी तक घड़ा पका नहीं है, और कच्चे घड़े में पानी भर दिया, तो घड़ा फूटे प्रभू ये लता, जो आपके प्रेम की हमारे रदे में जागी है, जो आपका प्रेम न मिला, तो ये लता मुर्जा जाएगी, क्रपा करके आप अपनी क्रपा वरिष्टी का दान दे के, हमारे इस पुष्प को पुना नव पल्लवित करो, ऐसी विंती यहर्याए प्रेम करने वाले परस पर अपनी बातें एक दूसरे से कहते हैं न, तो उसमें कुछ सांकेतिक शब्द होते हैं, और वो सांकेतिक शब्द वही समझ पाते हैं, जो एक दूसरे से प्रेम करते हो, सुनने वाले को बताना चले, दो प्रेम करने वाले बैटे हो, इशारे में किया बात कर ले, किसी को बताना चले, तो यहां हरीराय महाप्रभु जीने अपने रदे की पीडा कही है किसको बूले просỉ माहत प्रभूजी को तो मुझे ऐसा लगता है कि इस साखी का मूल अर्थ क्या वो दुनिया में सिर्फ दो ही जने जानते हैं एक तो हरी रायी जिनों ने गाया और दूसरे श्री महाप्रभू जी के जिन के लिए गाया और इसलिए इस साकी का अलग कुछ अर्थ करने जाओं तो मुझे लगे कि कहीं अन्याय न हो जाए इसलिए साकी का सिर्फ अनुवाद ही मैं करता हूँ क्योंकि जब हरीराय जी और वल्लव कृपा करें तो इस साकी के भावर्दे में स्पुरित होते हों बाकि अन्य भाव करने का अधिकार अपना नहीं है इसलिए 25 साकी को यहीं पे विराम दे के आगे 26 साकी का दर्शन करें कि जिसके अंदर वर्णन करते हुए शेहराय जी कह र जग में मिलन अनूप है धगवदियन को संग्ग तिन के संग प्रतापते होते शाम सोरंग श्रीवल लव होते शाम सोरंग जग में मिलन अनूप है तिन के संग प्रतापते है तिनके संग प्रतापते है ओत शाम सोरंग श्रिवल लभ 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 ओत शाम सोरंग 26 मिसाकी में श्रियाय महप्रभुजी भगवदी के सुरूप को बताते हुए कह रहे हैं के जग में मिलन अनूप है भगवदीयन को संग तिनके संग प्रतापते होत शाम सोरंग श्रियाय जी कहते हैं देखो जगत में अपन रोज किसी न किसी से मिलते हैं रोज किसी न किसी से मुलाकात होती है रोज किसी न किसी से मिलन होता है लेकिन हर एक मिलन को हर एक मुलाकात को आप किसी न किसी की उपमा दे सकते हो लेकिन कहते हैं कि जब भगवदीय से मिलन होता है जब भगवदीय से मिलना होता है तो वो मिलन ऐसा है कि जग में मिलन अनूप है अनूप यानि जिस मिलन की कोई उपमा नहीं दे सकता जिसका कोई वर्णन नहीं कर सकता ऐसा मिलन है भगवदियों का मिलन बोले क्यों? क्योंकि तिनके संग प्रतापते होत शाम सो रंग क्योंकि जिनके संग मात्र से प्रभू का रंग लगे भी ना रे नहीं सकता अब देखो भगवदी यानी कौन और भगवदीयों के संग से देखो जगत के अंदर संग का बड़ा महत्म में हमेशा कहता हूं कि अपन जैसे भी हैं सुखी या दुखी अपन जैसे ही हैं आनंदित या दुखी अपन जैसे ही हैं सफल या असफल उसका कारण और कोई नहीं उसका कारण एक मात्र अपन ने किसका संग किया ये संग का ही प्रभाव होता है हम जैसे भी हैं जो भी हैं हमें जीवन में मिले संग के कारण छोटी सी बात आपको बताओ एक कागज है कागज का एक जो टुकड़ा है कि जो एक ही जगे छपा है वो कागज गया न्यूस पेपर छपने के लिए गया तो न्यूस पेपर छपने के लिए गया तो न्यूस पेपर छपके आया सुबह आपने पढ़ लिया और शाम को कुछ बांधने के अंदर पैकिंग के लिए काम आया और वही कागज के जो जिस फैक्टरी में छपा था एक तो नीस पेपर बना सुबह पड़ा और शाम को रदी में गया और वही कागज का टुकड़ा एक गया गीता प्रेस गोरकपुर की प्रेस में और वहां गीता और भागवत चपके आया तो सदा उसको आप माथे पे लेके चलते हो उसका पूजन करते हो तो एक ही जगे से निकला हुआ कागज जिसका संग किया उसकी ऐसी कदर होई जिसका संग किया ऐसा उसका जीवन बना तो इस जगत में अपन जो भी कुछ है हमारे मन के अंदर जो भी कुछ चल रहा है देखो जब डिव्विता आती है न तो सब अच्छा दिखता है दिव्विता आती है तो सब में कुछ न कुछ अच्छा डून लेते हैं और यदि बुराईयां आ रही हैं तो हर एक के अंदर ही वो एक कोटा वो कोटा वो कोटा जब ऐसा जब सब कुछ गलत दिखने ल और अनुभवी का संग जब हो जाए क्योंकि देखो बगवधियों का संग यानि क्या अनुभवी और अपने अनुभव हो से अपन को उस पत्पे ले जाए कर जहां वह पहूंच चुक्य और इसलिए तो कहते हैं, शिगोकुलना जी उनके हास्य वचनामत में कहते हैं, कि देखो जो अनुभवी है, वो अनुभवी के संग का प्रभाव अपने उपर आई भी ना रहे नहीं सकता, शिगोकुलना जी अपने हास्य वचनामत में कहते हैं, कि तीन मित्र थे और वो काटने का काम करते सिद एक दिन दो मित्र कि आ आये यह को कहा कर तु अक्रिл लकटी काटने के लिए जा अब लकड़ी काटने के लिए गया बड़ा सा पेड़ था उसे लगा की पहले नीचे खड़ा खोदू और जैसे ही उसने खड़ा खोदा तो नीचे से कपड़े की पोटली निकली विचारा बड़ा गरीब था उसने कहा ये कपड़े की पोटली में क्या है जैसे खोला तो क्या देखा अंदर सौने की महरें थी अब सौने की महरें देखी उसने वो तो बड़ा प्रसंद हो गया अले देखो प्रभू ने कैसी कृपा मेरे पे कर दी कैसा अनुग्रह किया कि जैसे ही मैंने खड़ा-कोदा और कपड़े की फोटली निकली और उसमें सौने की महरे निकली अब तो मेरा पुरा जीवन बदल जाएगा मेरा जीवन पुरा सुखी हो जाएगा लेकिन कितने बरसों से अंदर होंगी उसमें काफी मिट्टी लगी हुई थी तो उसने कहा ऐसे करूँ मिट्टी जो है मैं सामने नदी बह रही है तो नदी में जाके सौने की महरों को दोलू और शुद्ध हो जाए फिर घर लेके सबको बताऊंगा देखो मुझे इतनी सौने की महरे मिली है भागता हुआ सामने की नदी में गया उस पोटली का एक छोर तो उसने अपने गले में टंगाया एक छोर पकड़ा और महरों को दोने के लिए जैसे ही उसने वो पोटली को डुबोया पानी के अंदर एक ऐसा जटका लगा कि ये छोर बह गया पानी में और उसके संग नदी के प्रभा में वो सारी सोने की महर बह गया और ये बात का इतना आघात उसको लगा कि सब कुछ वो भूल गया सिर्फ एक ही वाके बोलने लगा कि खोनी थी तो पाई क्यो चलता चलता घर गया पतनी ने कहा आगए बोले खोनी थी तो पाई क्यो बोले आज शाम को क्या खाओगे बोले खोनी थी तो पाई क्यो बोले कहो तो सही क्या हुआ बोले खोनी थी तो पाई क्यो उसे लगा के जरूर कोई वहां गये है और कोई भूत भूत लग गया है इसको। कि एकी बात बोल रहा है सुई अटक गई है कोनी थी तो पाई क्यों कोनी थी तो पाई क्यों। उसने उसको साइड में ले गया और कहा है तुमुझे बता रहा है कि क्या हुआ बता मुझे क्या हुआ वहन अभी के भी तुझे मारूंगा। जैसे उसकी पत्नी के पास गया उसने अपने भाई को समझा दिया बोले पाई तो पाई पर धोई क्यों। बोले कहो तो से क्या हुआ बोले पाई तो पाई पर धोई क्यों। पहला वाला बोले खोनी थी तो पाई क्यों? और ये बोले पाई तो पाई पर धोई क्यों? पूरे गाओं के लोग परेशान हो गए इसको पूछे क्या हुआ? ये बोले खोनी थी तो पाई क्यों? और दूसरे से पूछे दूसरा के पाई तो पाई पर धोई क्यों? लोग पूछा की विचारे को बुलाया कि दोनों को समझा हो उसने पूछा पहले से रहे भाईया बता तो क्या चक्कर क्या है बोले खोनी थी तो पाई क्यों दूसरे से कार तू तो बता बोले पाई तो पाई पर धोई क्यों अब दोनों बार बार पूछे पर दोनों यही उत्तर दें अब तीसरा भी कंटाल गया दोनों को लेके गया और तलवार निकाल के बोला के तुम बताते हो के नहीं क्या हुआ नहीं बता हो के तो भी दोनों को मार दोंगा और दोनों ने मिलके पूरा प्रसंग उसको सुनाया और सुनते हैं उसका भी छटक गया पहला बोले खोनी थी तो पाई क्यों दूसरा बोले पाई तो पाई पर धोई क्यों और तिसरा बोले धोई तो धोई पर खोई क्यों सारे गाउं के लोगों ने तिसरे मित्र से कहा अरे भाईया दोरों को समझा दिया बोले पाई तो पाई पर दोई क्यों दूसरा बोले दूसरा के तुमने समझाया बोले दोई तो दोई पर खोई क्यों अब तीनों पागल हो गए अब देखो यहां को कुलना जी कहते हैं कि इसमें सोना महर मिली किसको थी पहले को सोना महर देखी किसने थी पहले ने खोई किसने पहले ने यानि अनुभवी कौन हुआ बोले पहला लेकिन जिसने खोया जिसने देखा वो पागल हुआ ये तो समझ में आवे लेकिन दोनों ने तो मात्र सुना तो वो सुन के भी पागल क्यों हो गए जिसने पाया और जिसने खोया वो पागल हो ये तो समझ में आवे पर जो बाकी के दो थे उन्होंने तो न खोया था न पाया था फिर भी इसकी बात सुनके पागल क्यों हो गए तब शीगोकुला जी कहते हैं कि देखो अनुभवी की बात जब अनुभवी सुनता है तो उसका प्रभाव उसके उपर आई बिना रहता नहीं है बोले क्यों पहले मित्र को ये सोने की महर मिली और उसने पूरा वर्णन किया कि मुझे सोने की महर मिली तो उन दोनों ने भी पहले सोने की महर देखी हुई थी तो जब ये बोल रहा था कि सोने की महर मिली तो वो दोनों कल्पना कर सकते थे के नहीं कि सोना महर कैसी होती है हाँ या ना क्योंकि उन्होंने देखी थी अनुभवी थे पहले ने कहा कि सोना मोहर मिली और मैं पानी में धोने के लिए गया नदी में तो वो नदी भी उन्होंने देखी हुई थी तो नदी की कल्पना जब ये वर्णन करता तो कर सकते थे के नहीं हाँ या ना और जब उसने कहा के नदी में ये सोना मोरे बह गई तो नदी उन्होंने देखी थी, सोना मोर देखी थी, तो जब पहले ने वर्णन किया तो बाकी के दो वो कल्पना अनुभव कर सके के नई के पानी में कैसे बह गई होगी यदि बाकी के दोनों ने सोना मोर कभी देखी नव होती या नदी देखी नव होती, तो पहले वाले के अनुभव की बात का प्रभाव इन दोनों पर ऐसे होता के जैसे अभी हुआ? नहीं बोले क्यों? क्योंकि ये दोनों भी अनुभवी थे और अनुभवी थे तो अनुभवी की बात को समझ सके और जान सके वैसे ही भगवदियों का संग यानी क्या बोले अनुभवियों का संग और अनुभवी का संग मिला और अपन भी लीला के जीव हैं तो कभी न कभी वो अनुभव अपन ने भी किया है कभी न कभी वो देखा है और अनुभवी जब अपने अनुभव की बात करे तो उसका प्रभाव भी आपके उपर आए भी ना रहे नहीं सकता जब अनुभवी वो अपने लीला के प्रसंग कहे वो अपने लीला के प्रसंगों का वर्णन करे तो वर्णन सुनके उसका कोई न कोई प्रभाव अपने उपर भी कही न कही आता है इसने कह दिया के जग में मिलन अनूप है भगबदियन को संग तिनके संग प्रतापते होत शामसो रंग क्योंकि उनके संग प्रताप से जब वो अपनी बाते सुनावें तो बाते सुन सुन के अपनी खोई हुई यादे ताजी हो जावें हपने किये हुए सारे अनुभाव पुनह मानस पटल पर गूंजने लगें और हम भी होत शाम सो रंग अमारे उपर भी वही प्रभू का रंग चड़े कि जो रंग उन भगवदियों के उपर है जिस रंग के अंदर वो भगवदी भीजे हुए हैं उस रंग का प्रभाव अप अपने उपर भी आ जाता है यह बात यहां 26 वी साकी के अंदर शेहराय महाप्रभू जी ने कही यह संक्षिप में देख के आगे 27 वी साकी का दर्शन करें कि जिसके अंदर वर्णन करते हुए वही भगवदियों की बात आगे बढ़ाते हो हिराय जी कह रहे हैं हरी जन आवे बारे ने असी हसी नावे श्री अरी जन आवे बारे ने असी हसी नावे श्री उनके मन की वे जाने मेरे मन जग दी श्रीवल लव मेरे मन जग दी हरी जन आवे बारे ने आगे हरी जन आवे बारे ने आगे असी रसी नावे श्री जन आवे बारे ने उनके मन की वे जाने उनके मन की वेजाने मेरे मन जगदी श्रिवल लब मेरे मन जगदी श्रिवल लब मेरे मन जगदी श्रिवल लब मेरे मन जगदी 27 विसाकि के अंदर शेहराय महाप्रभुजी कह रहे हैं के हरीजन आवेवार ने हसी हसी नावेशीष हरीजन आवेवार ने हसी हसी नावेशीष उनके मन की वेजाने मेरे मन जगदी श्रिवल लब जब भी भगवदियों का संग हो जब भी कोई भगवदी से अपना मिलन हो तो अपन अपने मन में क्या चल रहा है उसकी चिंता कम करते है पर सामने वाले के मन में अपने लिए क्या चल रहा है इसकी चिंता क्या बात है यह अनुभवीयों के आगे बोलने का फल है कि महनत आधी करनी पड़ती है इशारों में समझ जाते हैं क्योंकि जिसका भी संग हपन करते है वहाँ अपने मन में क्या चल रहा है उसकी चिंता कम शूँ विचारता है शेमारा माटे यह यह चिंता थोड़ी ज़्यादा होती है तो कहते हैं कि जब हरी जन आवे वार ने हसी हसी नावत शीष जब भी भगवदियों का मिलन हो जब भी वैश्णों का संग हो तो हस हस के मस्तक जुका के उनका अभी वादन करो उसके मन में जो चलता हो चलता हो उसके मन में जो हो के नहो पर मेरे घर में वैश्णों आ या मेरे लिए तो जगदीश पधा रहे है विचार करो कि जब भूराजा वैश्णों राजा थे और एक बहुत बड़ा बहरूपिया आया और अलग-अलग स्वांग लेता और जब स्वांग लेके अभी नहीं करता तो बड़े-बड़े लोग भी दंग रह जाते उसका अभी नहीं देखके और जब राजा के दरबार में आया कि बड़े गुणी जन है राजा और मैं अपनी इस वेश बदलने की कला से राजा को प्रभावित करूँगा राजा के सामने चक्रवती समराट का वेश लेके आया और बिलकुल राजा की तरह बोलने लगा तलवार निकाली और इस तरह से बोले कि सारे सभासदों को लगा के जरूर कोई चक्रवती समराथ आजपदार है सब लोग खड़े हो गए ऐसा अभिनाय उसका कि सब लोग बड़े ग्यानी भी दंग रह गए लेकिन दाजा तो चुप चाप अपनी दृष्टी नीचे करके अश्टाक्षर का समर्ण कर रहा था वो वहरूपिया बार बार अलग-अलग समवाद बोले अलग-अलग परकार का अभिनाय करे लेकिन दाजा के उपर जब कोई प्रभाव न देखा लज्जित हुआ बोले राजा को मैं प्रभावित करके रहूंगा जाके कोई ज्यानी का वेश्ट लेके आया कोई महात्मा बनके आया और जैसे संस्कृत के श्लोक बोलने लगा वेद मंत्र बोलने लगा वो देखके सारे सभासत फिर से दंग रहे गए कि जरूर कोई बहुत बड़े ज्यानी आये हैं सब लोग खड़े हो गए उनको मान देने लगे लेकिन राजा तो द्रश्टी नीचे करके बैटे है उनको लगा कि मेरा अभिनए देखके सारे बड़े बड़े सभा के अंदर रहे ज्यानी दंग रह गए सब लोग खड़े हो गए लेकिन राजा के उपर मेरा प्रभाव क्यों नहीं आ रहा अनेक रूप बदले अनेक स्वांग लिये लेकिन राजा को जब प्रभावईद होते न देखा तब किसी ने बताया कि ये राजा तो वैश्णव है और जब ये जाना के राजा वैश्णव है और तब उस बहरूपिये ने सारे रूप बदले और वैश्णव का रूप लिया सुन्दर सफे धोती बंडी धारन करी मस्तक पे तिलक धारन किया हाथ में गव मुखी की मालाली और जहां भगवत स्मर्ण करते करते राजा के महल में गुसे और अभी वैश्णव को देखके राजा ने अपनी दृष्टी उपर करी और देखा कि मेरे आंगन में कोई वैश्णव आये हैं और अपनी सिंगासन पर से उतर के भागता भागता गए और जाके उस वैश्णव को रदे से लगाया और जैसे रदे से लगाया सब लोग कहने लगे और ये वैश्णव नहीं ये तो कोई बहरूप भी आये तो राजा ने कहा कि उनके मन की वे जाने मेरे मन जगदीश वो क्या वनकिया आये हैं क्या सोच के आये हैं उनके मन की वो जाने पर मेरे आंगन में तो कोई वैश्णो आये तो वैश्णो के रूप से स्वयम जगदीश मेरे आंगन में पधा रहे हैं स्वयम प्रभू मेरे आंगन में पधा रहे हैं उसलिए तो कहरिया कि हरी जन आवे वार ने हसी हसी नावे शीष उनके मन की वे जाने उनके मन में क्या चल रहा है इसकी फिकर अपन क्यों करें बस वैशनों के रूप में आए हैं एक वैशनों के रूप से अपना परीशे रिया है तो अपने लिए तो स्वयम प्रभू पधा रहे हैं ऐसा शेहराय महाप्रभू जी ने इस 27 वी साकी के अंदर वर्णन किया और आगे 28 वी साकी के अंदर उसे विशय को आगे बढ़ाते हुए हिराय जी कह रहे है हरी बड़े हरी जन बड़े बड़े हैं हरी के दास हरी बड़े हरी जन बड़े बड़े हैं हरी के दास हरी जन सों हरी पाव ही जो है इनके पास श्रीवल लव जो है इनके पास हरी बड़े हरी जन बड़े हरी जन बड़े हरी जन सों हरी पाव ही जो है इनके पास श्रीवल लव जो है इनके पास श्रीवल लव जो है इनके पास श्रीवल लव जो है इनके पास 28 विसाकी के अंदर श्रीवल लव जो है इनके पास 28 विसाकी के अंदर श्रीवल लव जो है इनके पास हरी बड़े हरी जन बड़े हरी जन बड़े हरी बड़े या हरी जन बड़े दोनों में यदि चर्चा करें तो प्रभू में और प्रभू के बक्तों में अधिक बड़ा कौन तो हिराई जी कहते हैं हरी बड़े हरी जन बड़े बड़े हैं हरी के दास हरी जन सों हरी पाव ही जो है हरी इनके पास देखो प्रभू और प्रभू के भगत दोनों में यदि चर्चा करनी पड़े कि दोनों में बड़ा कौन तो सिर्फ ये देखने का कि दोनों में स्वतंत्र कौन है और आधीन कौन है दोनों में क्या देखने की बात मैंने करी प्रभू में और प्रभू के भगतों में स्वतंत्र कौन है और आधीन कौन है? कौन है? स्वतंत्र कौन है दोनों में? भगवान और भगवान के भगतों में स्वतंत्र कौन है और आधीन सरूप कौन है? अब देखो एक सिंपल बात आपको बताओ जिसके पास choices हैं वो स्वतंत्र है और जिसके पास कोई choices रही नहों वो आधीन है तो भक्त और भगवान दोनों में से choices अधिक किसके पास है भगवान के पास के भक्तों के पास अब देखो आपको कहीं बाहर जाना हो आप रोज सबेरे ठाकोर जी की मंगला ठाकोर जी को साथ बज़े जगाते हो लेकिन बाहर गाओं जाना हो भले संडे हो बहुत अनुभवी लोग बैठे हैं साथ बजे रोज जगाते हो लेकिन उस दिन कहीं बारगाम जाना हो और चार बजे जगा हो तो प्रभू ने कभी भी कंपलेन करी क्या संडे है सोने तो दे कई कभी लेकिन संडे है आप सो रहे हो और आपको कोई रोज आठ बजे जगाता हो लेकिन आज नो बजे भी जगाने आवे तो आप क्या कहोगे सोने दे वा ठाकोर जी को जगाते हो तो ठाकोर जी कोई ओप्शन नहीं दे ठाकोर जी जाग जाते हैं छुट्टी है आई मुझे सोने दो तो option किसके पास है तो जिसके पास option नहीं है वो आधिन और जो option लेके घुम रहा है वो सतंद्र अब देखो आप कोई नहीं नहीं वस्तु सामगरी सीखे हो बराबर अभी सीखना भी आया नहीं थोड़ा पुस्तकों में पढ़के थोड़ा कहीं से सीख के और जब आप रसोई बना रहे थे तो उस तरह से बना रहे थे कि घर के लोग भी देखके भाग गए कहीं हमको न लेना पड़े और पहले वेली असी कोई सामगरी बनाई और ठाकोर जी को जाके भोग धरा तो ठाकोर जी ने कभी भी कम्प्लेन करी कि पहले कुकिंग क्लास जोईन करके आ पहले अच्छे से सीख के आ कभी कम्प्लेन करी जैसा भी बना के जैसे भी अपन ने ठाकोर जी को सनमूख किया ठ वो नहीं है तो option किनके पास है अपने पास और option किनके पास नहीं है तो कहते हैं जिनके पास option है वो स्वतंत्र और जिनके पास option नहीं है वो आधीन तो कहते हैं भगवान भकतों के आधीन तो जिसके आधीन हुए वो स्वतंत्र हुआ तो बड़ा कौन हुआ आधीन होने वाला के स्वतंद्र तो इसलिए हरियाई जी कहते हैं कि हरी बड़े हरी जन बड़े बड़े हैं हरी के दास क्योंकि हरी जन सों हरी पाव ही क्योंकि है हरी इन के पास भगवान स्वायम कहते हैं मैं तो भक्तों के मद्द में रहता हूं मैं तो भगवदियों के रदय में रहता हूँ अब जो रदय के अंदर कैद है तो जिसके पास है वही तो दे पाएगा जिसके पास है वही वो दे पाएगा इसलिए हिराई जी कहते हैं कि हरी बड़े हरी जन बड़े बड़े हैं हरी के दास हरी जन सों हरी पा वही क्योंकि है हरी इनके पास क्योंकि भगवदिय तो जहाँ जहाँ भगवदी जाएं पीछे पीछे हमारे प्रभू भी जाएं तो प्रभू मिले तो वैश्णों का संग मिले कि न मिले पर वैश्णों मिले तो तो प्रभू मिले ही मिले प्रभू के संगशाय साइद भगवदी मिले निश्चित नहीं पर भगवदीयों का संग हुआ तो प्रभू मिलना निश्चित है यसलिक एदिया के हरी जनसों हरी पाव ही क्योंकि है हरी इनके पास जिनके पास नहीं भेई तो देपा में भगवदियों का आश्रे मिले तो अपन गजेंद्र मुख्य की कथा सुनते हैं न कि जब गजेंद्र सरवर में श्नान करने गया और ग्रहा ने आके गजेंद्र का पैर पकड़ा और गजेंद्र ने प्रभू को आवाज लगाई और भगवान उसकी पुकार सुनके जैसे ही आए गजेंद्र की स्थुती सुनके जैसे ही आए और आके अपने सुदर्शन चक्र से ग्राह का उद्धार किया विचार करो भगवान की स्थुती किसने करी गजेंद्रने के ग्राहने किनने प्रभू को पुकारा किसने गजेंद्रने के ग्रहा ने लेकिन जब भगवान आये तो पहला उद्धार किसका किया ग्रहा का किया अपन को लगे भगवान कि स्तुती करी गजेंद्रने भगवान को पुकारा गजेंद्रने लेकिन जब भगवान आये तो गजेंद्र का उद्धार बाद में पहले ग्रहा का उद्धार पहले क्यों किया तो कहते हैं कि जब गजेंद्र इस सरोवर के अंदर गया और जहां मगर रहता था ग्रहा रहता था और जाने अंजाने में उसने उस गजेंदर का पैर पकड़ लिया और जैसे ही पैर पकड़ा गजेंदर भगवान को पुकारने लगा और जैसे ही गजेंदर ने प्रभू को पुकारा उसकी पुकार सुनके उसके आर्थ नाज को सुनके ग्रहा चौका विचार करने लगा कि जिस प्रकार आज गजेंदर प्रभू को पुकार रहा है जो तडप इसकी पुकार के अंदर है जो आर्थ भाव उसकी पुकार में है ये सुनके प्रभू को आना ही पड़ेगा जाने अंजाने में आज मेरे हातों में किसी भगवदी के चरण आ गया है अरे मेरे कर्म तो कैसे कठोर होंगे कि मुझे ये ग्रह की योनी मिली मुझे तो प्रभू के दर्शन कभी नहीं हो सकते लेकिन देखो जिसकी पुकार सुनके प्रभू अपने आपको आने से रोक नहीं सकते उसकी पुकार सुनके प्रभू व्याकुलो के आएंगे ऐसे भगवदी के चरण मेरे हाथ में आ गये हैं वो चरण मैं नहीं छोड़ूँगा गजिंद्र बार-बार पेरों से ब्रहार करता रहा मारता रहा लेकिन गजिंद्र के चरण ग्रहने नहीं छोड़े और जब भगवान आये तो क्या देखा कि जिसने मेरी स्तुती करके मुझे बुलाया वो गजेंद्र तो मेरा भक्त है पर मेरे भक्तों के चरनों को पकड़के जो बैठा है वो ग्रहा तो मेरा परम भक्त है और आये गजेंद्र के बुलाने से परा के पहला उद्धार ग्रहा का दिया इसलिए कहे दिया कि जाने अंजाने में भी भगवदी का संग हो गया और उसका भी उद्धार हो गया इसलिए हरी बड़े हरी जन बड़े बड़े हैं हरी के दास हरी जनसों हरी पाव ही क्योंकि है हरी इनके पास ये बात 28 वी साखी के अंदर करी और आगे इसी वस्तु को आगे बढ़ाते हुए 29 वी साखी के अंदर शेहराई जी कह रहे हैं मन नगता को दीजिये जो प्रेम बार खी हो मन नगता को दीजिये जो प्रेम बार खी हो नातर रहिये मौन गहे काहे जीवन खोई श्रिवल लव काहे जीवन खोई मन नगता को दीजिये जो आगे मन नगता को दीजिये जो प्रेम बार खी हो नातर रहिये मौन गहे काहे जीवन खोई श्रिवल लव काहे जीवन को श्रिवल लव काहे जीवन को श्रिवल लव काहे जीवन को देखो आगे की साखियों में हरीराई जी ने भगवदियों के संग की बड़ी महिमा बताई भगवदियों के सतसंग की बड़ी महिमा बताई लेकिन 29 वी साखिय में थोड़ा सावधान भी कर रहे हैं और सावधान भी करके कहते हैं कि मन नग ताको दीजिये जो प्रेम पारखी हो है देखो मैंने पहले ही कहा कि जगत में जिसका संग करते हैं उसके जैसे होने में देर नहीं लगती और इसलिए कहते हैं कि पहले संग करने को कहा लेकिन अब थोड़ा सावधान करते हैं और कहते हैं कि देखो दुनिया में संग करने की उतावल जादा करनी भी नहीं क्यों क्योंकि मन नगता को दीजिये जो प्रेम पारखी होए नातर रहे मौन गई काहे जीवन खोए देखो ये मन क्या है तो हिराजी कहते हैं मन नग और नग यानी क्या यदि नग आप किसी साधारण को दे दोगे तो उसका मोल कर नहीं पाएगा लेकिन जोहरी को दोगे तो उसको तराश के सुन्दर बनाके मुगट में जड़के ठाकोरजी के मस्तक तक पहुँच जाओगे तो ये मन रूपी नग देने में जल्ली उतावल नहीं करनी है क्यों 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 क्योंकि इस जगत में आप जिसका संग कर रहे हो पहले ये तो देखो ये तो पर्को कि जिसको आप अपना मन देने को उतावले रहे हो वो क्या जोहरी की तरह है क्यों आपके मन को परक सकता है जीवन में जिसका भी संग करें तो पहले ये देखो कि जिसके संग से मैं जो पाना चाहता हूं तो जिसका संग किया क्या उसने उसको पाया है यदि वो प्रभू का वेंडन करता है तो कितना भी मीठा बोलता है वो मस्त सुनो जिसके बारे में बोल रहा है वो क्या उसकी आँखों में जलकते हैं जिसकी बातें आप सुन रहे हो तो वो क्या कह दे ये भरोसा मत करो ये जिदा सुनो नहीं उसकी आखों में देखो कि जिसके बारे में बोल रहा है ये उसने खुदने भी पाया है कि नहीं पाया यदि उसने खुदने नहीं पाया तो आपको उसका परिचे कैसे कराएगा जो स्वैम भटका हुआ है वो आपको पत कैसे दिखाएगा जिसका संग करें पहले ये देखें कि उसके पत पे उसके चरण स्थीत हैं के नहीं यदि वो स्वैम स्थीत नहीं है और उसके पैर बकडने गए तो वो भी गिरेगा और आपको भी गिराएगा इसने कहते हैं कि संग भी किसका करना आज अपन क्या करते हैं ऐसे संग ढून लेते हैं वो नहीं रती को कान में कम सुनाई देता था कान में तकलिफ थी और बताने के लिए कोई ENT सरजन के गया और जिस ENT सरजन की क्लिनिक में गया वहां हर एक दिवाल पे बौर लगे थे कि डॉक्टर साहिब उंचा सुनते हैं जरा जोर से बोलना हम समश्या का समाधान ढूनने के लिए भी ऐसी जगे ऐसा संग कर लेते हैं कि जो स्वेम समश्या बनके घुम रहे इसलिए कह लिया कि मन नग ताको दीजिये जो प्रेम पा रखी हो है मन रुपी नग हर किसी के हाथ में देने में उतावल नहीं करने क्योंकि देखो चाए संग न मिले कोई बात नहीं लेकिन कोई ऐसा संग न हो जावे मैं कई बार कहता हूँ कि संग का रंग चड़ाने में युगो युगो बीच जाते हैं लेकिन दुसंग का रंग चड़ने में एक घड़ी लगती है कितना संदर आप दूद तैयार करो कितना उकालो कितना वो करो लेकिन एक निमू का बूंद अंदर गिरा पूरी मेहनत गई पानी में और ऐसे ही अपने होता है संग करो तो यह सावधान रो कि किसके संग से कैसे विचार अपने मन में आ रहे है क्योकि उसके अंदर जो होगा वो अपने अंदर रिफलेक्ट होगा जिसके संग से सिर्फ लॉकिक बढ़ रहा है जिसके संग से सिर्फ लौकिक ही विचार आ रहे हैं जिसके संग से सिर्फ कला ही बढ़ रहा है तो मानो वो संगत भी नहीं है वो कहीं दुसंग की और अपन जा रहे हैं तो इसलिए कह दिया कि मन नगता को दीजिए जो प्रेम पार रखी हो है इसलिए हरियाई जी अपन को कह रहे हैं कि संग भी उसका करो कि जो स्वयम पहले पाया हुआ हो क्योंकि जिसने स्वयम पाया है वो आपको दे सकता है जिसके पास जो लेने के लिए गए वो उसके पास है ही नहीं तो वो आपको देगा कैसे इसलिए हरियाई जी कहते हैं कि यदी ऐसा कोई संग न मिले तो भटक ना बंद करो आपके घर में 84 और 252 के पुस्तक विराज मान हैं मानो यही मेरे भगवदी है ये मान के उनका संग करो संग न मिले चलेगा लेकिन संग की आड में कहीं दुसंग न लग जाए इसके लिए सावधान देना क्योंकि ये मन नग है और रदे में जागा हुआ आपका भाव ये आपकी पुंजी है और उस पुंजी को कहीं लुटने मत देना भाव अपनी पुंजी है और ये पुंजी को किसी को लुटने का अधिकार नहीं है इसने कह रिया कि मन नगटा को दीजिये जो प्रेम पार्खी हो और प्रेम पार्खी हो इसका मतलब क्या जिसने स्वयम भी पाया हुआ और जिसने पाया हुआ है जिसने स्वयम उपलब्दी करी है वो तो अपन को उपलब्दी बता सकते हैं वना सिर्फ युक्ती बताएंगे और जो युक्ति खुद के लिए काम नहीं आई वो उसकी युक्ति अपने लिए कैसे काम करेगा। जिसकी बताई हुई युक्ति से वो नहीं तरा तो उसकी युक्ति से अपन कैसे तरेंगे। जिसकी युक्ति उसके जीवन में कोई प्रभाव आध्यात्म का नहीं दिखाती तो उसकी बताई हुई युक्तियां हमारे आध्यात्मिक जीवन में हमको कैसे उपलब्दी करा सकती है इसलिए हर्याई जी अपनको सावधान करते हैं और कहते हैं कि मन नगता को दीजिये जो प्रेम पार्खी होए और प्रेम पार्खी होए इसका मतलब ये कि आपको देखते ही आपकी अवस्था को जान लेवे कि आप कहां पे खड़े हो और जहां खड़े हो वहां वो जान लेवे तो आपको बता सकता है कि वहां से फिर आपको जाना कहां है देखो दिक्कत अपने वहां क्या होती है یہा पे बैटे हुए कई लोग ऐसे हैं कि जो अभी प्राइमेरी स्टेज पे हैं कई लोग ऐसे हैं कि जो थोड़े ऊपर higher secondary level में हैं कई लोग ऐसे high school के level पे हैं कई लोग college के level पे हैं पर कई लोग PhD के level में हैं अलग-अलग लोग हैं लेकिन दिक्कत ये है कि आध्यात्म में सबको एक समान ही सिले बस दिया जाता है होता है कि नहीं एक समानी सिले बस दिया जाता है तो बीचरा primary वाला और डर जाता है और PhD वाला है वो confused हो जाता है तो कहते हैं कि संग किसका करना कि जो प्रेम पार्की हो और प्रेम पार्की हो यानि आप कहां खड़े हो वो जान पावे और कहां खड़े हो ये जान ले वे तो फिर वो आपको बता सकता है कि वहां से फिर आपको कहां जान आए जब तक वो ये जान न पावे कि आप खड़े कहां पे हो तो आपको रस्ता कैसे बताएगा मैं कई बार कहूँ न कि आप अचानक अपनी कार लेके रात को किसी सगे सम्मंदी को मिलने के लिए वड़ुद्रा में आए रस्ता भूल गए उसका घर नहीं मिल रहा तो आपने उसको फोन किया और कहा कि देख मैं तुझे मिलने आया हूं लेकिन यहां रस्ता बटक गया हूं मुझे रस्ता बताएगा बोले चिंता ना कर मैं खुद तुझे लेने के लिए आ रहा हूं पर यह बता तुझे खड़ा कहां पर है अब अपन यह बता न पावे के हम खड़े कहां पर हैं तो वो मदद करने के लिए आने वाला व्यक्ती भी क्या हम तक पहुँच पाएगा और हम तक पहुँच नहीं पाएगा तो हमें रस्ता बताएगा कैसे पहले यह बताना पड़ेगा के हम खड़े कहां पर हैं तो प्रेम पार की यानी कौन जो अपनी अवस्था को जान पावे के अपन खड़े कहां पर हैं और कहां खड़े हैं यह जो जानता है वही अपन को आगे बढ़ने का रस्ता बता सकता है क्योंकि दिक्कत यह होती है अपन खड़े कहीं होते हैं और जिससे रस्ता पूशते हैं उसको बराबर पता ही नहीं कि हम खड़े कहा है वो कहीं और से नेविगेशन बताता है और अपन खड़े कहीं और है और इसलिए दिक्कत होती है इसलिए कह दिया कि मन नगता को दीजिय जो प्रेम पार्खी होए नातर रहिये मौन वे काहे जीवन खोए ये 29 विसाखी का श्रमन करके आज देखो आज एक विशेश उस्तव है श्री महाप्रभुजी का कनका विशेक का और कनका विशेक महाप्रभुजी का कहां हुआ था विशेक नगर जो बैठक जी का अनौसमेंट अपन कर रहे है तो वो ये वही बैठक जी की लीला है कनकृष्णान सत्मन सुवर्णे कराव्यू महिपार ते मुकी वेगे चालिया राय दर्ष्टीन पाचिवार जो वलभाख्यान में अपन गाते हैं कि जब शी महाप्रभू जी विजय नगर के राजवेंपधारे राजा कृष्णदेव राये ने जब आपके विचारों को आपके एक एक शास्त्रिय रूप से दी हुई युक्तियों को सुना इतने प्रभावित हुए कि उस समय शी महाप्रभू जी का सत्मन स्वर्ण से कनका भी शेक करवाया गया और उसी लीला का दर्शन अपन करेंगे लेकिन उससे पांच मिनिट के लिए कुछ एनौंस्मेंट हैं क्योंकि देखियो कल से ही परसों से जब ये एनौंस्मेंट चालू होई दोनों बैठक जी की और ऐसे ऐसे जीव इस कारे के अंदर आगे बढ़ रहे हैं कि अपनको लगे का देखो अब ये मनुरत अपना नहीं रहा ये मनुरत स्वयम श्री वल्लब का हो गया है कि 500 वर्ष के बाद उनों आपको बैठक जी प्रगट करके वहां बिराज के अपने जीवों को सुख देना है अपने जीवों को आनंद देना है तो पंपा सरोर यानि 46 वे रंबर के बैठक जी और विध्यानगर के बैठक जी के जहां महाप्रभू जी का कनकाभी शेक हुआ जिस दिला के दर्शन अपन करेंगे उससे पुर्व एक दो बहुत जरूरी एनाउंसमेंट हैं वो होंगी उसके बाद मनुवत अपन प्रारम करेंगे और अपन सब आसे 500 वर्ष पहले जैसे शी महाप्रभू जी का कनकाभी शेक हुआ वैसे उस दिला की कुछ जलक अपन य जैसे ही पुजशी ने बधाई दी है आज महाप्रभू जी का कनका विशेक भी होने जा रहा है और पिछले दो दिनों से दिस अप्रगट बैठक जी की प्रगट होने की दिब्य बधाई हमें पुजशी द्वारा प्राप्त हुई है और दो दिनों से आस्था चैनल के माध्यम से जो भी वैश्णों गुज़रात में गुज़रात से बाहर भारच्वर से बाहर जो भी वैश्णों इस पूरे कारिकरम को देख रहे हैं उनके मन में भी यह भाव जागा है कि हम भी पुजशी द्वारा दिव बधाई को बधाले और पंपा सरोवर एवं विजे नगर की अप्रगट बैठक जो पुज़री प्रगट कर पा रहे हैं हम भी सयोगी बने और कई वैश्णों के उत्साह पूर्व फोन भी आ रहे हैं उनकी धनराशी भी इस दिव्य अनुपम कारिय में वे समर्पित कर रहे हैं तो कुछ वैश्णों के नाम है जो यहां समय उद्गोशित करना चाहूंगा जो हमें इस आस्था चनल के माध्यम से देख रहे हैं सुन रहे हैं तो उन वैश्णों को भी धन्यबाद है जो अपनी दिव्य लक्समी के संग इस भगीरत कार्य में जूड़े हैं श्री मनोहरदास गुजराती दिल्ली से एक लाख रुपे दे रहे हैं ताली तो बजनी चाहिए श्री हरकिसंदास भाई एन दुरुना चेननाई से है 51,000 इन्होंने दिया है श्री कृष्ण कुमार जी पिनकी जी दिल्ली से 51,000 दिये हैं श्री विजयी जी अरोरा 51,000 जिन्होंने दिये हैं नरिंद्र जी बबबर दिल्ली से जिन्होंने 51,000 दिये हैं सत्य प्रकास जी दिल्ली से जिन्होंने 75,000 रुपे दिये हैं श्री पुष्टी परिवार युवा मंच दिल्ली से इन्होंने भी 51,000 धनराशी प्रदान की है श्री घंशाम जी जो दिल्ली से है उन्होंने 51,000 अनुराशी दे है श्री मालो जी धिंगडा इन्होंने भी 21,000 दिये है और आज एक ऐसी भगवदी सक्षियत यहां पर उपस्थित है कि हमारी गुवा राज्य में पुझश्री के निश्रा में एक दिव्य श्री गुवर्दन नाजी की हवेली है तो ज्यादातर वैष्णों को यह प्रश्ण होता है और गुवा में भी हवेली हो सकती है क्या तो जो वैष्णों यहां से गए है जिन्होंने दर्शन किये है वो जानते है कि आनुपम स्वरूप है प्रभू का और दिव्य सेवा का भी क्रम है तो गुवा में जो हवेली है उस हवेली में भी जिनका सहयोग सेवा कारियर रहा है और जैसे ही पुजशी द्वारा इस वढ़ाई को सुने है के हमपी की बैठक और विजे नगर की बैठक जो पुजशी द्वारा नवनिर्वित होने जा रही है तो वे भी आगे आये उत्साह के संग और इन्होंने भी अपना दिव्य अनुदान दिया है तो मैं चाहूंगा एक बार जोरदार तालिया इनके लिए बजाए ये हमारी सक्षियत है हमारे परमभगवदी ये बंबई से मनोज भाई कचेरिया जिनोंने विजे नगर की बैठक के लिए 35 लाख रुपे का अनुदान दिया है और विजे नगर की बैठक के मुख्य मनरोती बे बने है मनोज भाई कचेरिया एवं बेला बेन कचेरिया खुब खुब धन्यवाद है और संग में ये जो विजे नगर की बैठक जी के मुख्यद्वार का जो निर्मान होगा उनमें भी इनके चीरेंजी भी रिकीन कचेरिया एवं विरेल कचेरिया ने 11 लाग का अनुदान दिया है तो मैं मनुझ भाई कचेरिया एवं बेला बेन को बिननती करूँगा ये कुर् राप्त करें जोड़दार तालिया हो जाए जिनके अनुदान से जो हमारी अप्रगट बैठक है वो तुरंद ही उनका कारिय गतिमान होगा और हमें कुछी वर्षों में अलाकि खूब ही निकट की वर्षों में इस दिव्य दोनों ही बैठक का दर्शन जारी चरणसपर्स क सब संपन्न होगा तो ये जो मनुरत ही बढ़ार रहे हैं पुजशी के आशिरवाद प्राप्त करेंगे और उनके बाद तुरंत ही पुजशी ने जो बढ़ाई दी है आज कंका विशेक का भी मनुरत है उनका भी सभी वैश्णों को लाब मिलेगा करें मिलेगा दाल रहे आज स४्थ LE मुझा लाएप मिलेगे लेगा प्राव जा गयानका फ्रत्तरा मिलेगा। को लोगे ट मेत रहे हैं,焦 जाओación मिल्वाद टीम्स करेंए नुर्स्णोंूमा पाबि किक पुछिखर्वें, जाँ भी अरक निसमना एक और भी नाम यहां पर आया है चिन्नाई से भार्दिक धुना वो पुजशी के सेवक भी है और उन्होंने 51000 की रासी अभी यहां निवेशित करवाई है खुब खुब धन्देबाद के पात्र पुजशी के आशिरवाद उन्हें है आईए अब यहां पर कनका विशे को होगा पर क्रेस के जहाओ गिएां आईए जाए जाए भी यहां विवेश्ट में पर फुजशी के विश्यश सभी केमेरा में भाईयों को मैं बिनंति करूंगा सभी वैश्णों को दर्सनों इस प्रकार इस सभी को भी आप अंकित करे और सभी वैश्णों को दिखाए अरियों सहस्रशीरेखा पुरुखह सहस्राक्षह सहस्रपात सभूमिक्गूं सर्वतस्पृतवात्यतिष्ठद सांगूलम् पुरुखए वेदक्गूं सर्वंजद भूतन जच्चभाव्यम् उताम्रेतद्वस्ये सानो जदन्ने नातिरोहति एताबानस्यमहिमातो जायांस्यपूरुखह पादोस्य विश्वाभूतानि तृपादस्या म्रेतन्दिवी तृपादु उर्द्व उदेत्पूरुखह पादोस्य हाभवत्पुनह ततो विक्वन्यक्रामत्सासना नशने अभी ततो विराद जायत विराजो अधिपूरुखह सजातो अत्यरिच्यत पसाद भूमिमधो पूरह तसमाध्यगनाद सर्वाहुतह संब्रेतं प्रेखदाज्यम् पसुस्ताउस्चक्रेवायव्यानारण्या ग्राम्यास्चदे तसमाध्यगनाद सर्वाहुतह संब्रेतं प्रेखदाज्यम् पसुस्ताउस चक्रेवायब्यानारण्या ग्राम्यास चजे तसमाद्यगनाद सर्वा हुतरे चाह सामानी जगनीरे छंदा गुंसी जगनीरे तसमाद्यदुस तसमाद जायत तसमादस्वा अजायन्त जे के चोब याद तह गावोह जगनिरे तसमात तसमात जाता अजाब यहा तन जगनंबरेखी प्रोक्षन पुरुखन जात मगरता तेन देवा आया जन्त साथ्यारिक यस्यजे जद्पुरुखं व्यद धुक दिधाब्यकल्पयन्न मुखं कीमस्यासित किमबाहू कीमुरुपादा उचियेते ब्राम्हनोस्य मुखमासित बाहू राजन्याहा क्रेताहा उरुत दस्यजद वेश्याहा पद्भ्यागुशुद्रो अजायता चंद्रमामनसो जातस्यक्षोह सूर्जो अजायता स्रोत्राद्वायुश्य प्राणस्य मुखाद अगनिर जायता नाभ्या आसिदंतरिक्षक्गुँ सेरिष्णो त्योहू समवर्तता पद्भ्याम्हु मिर्दिशह स्रोत्रात थालोकाद अकल्पयन्न जद्पुरुकेन अविखादेवा जग्नमतन वताः वसंतो स्यासिदाज्यंग्रीक्मा इद्माहा सरद्विह सप्तास्यासंपरिदयस्रिह सप्तासमिदाहक्रताः देवा जद्यग्यन्तन्वाना अवद्नन्पुरुकंपशुम्मा जग्नेन जग्नमयजन्तदेवा स्थानि धर्मानि प्रथमान्यासन्न देहनाकं महिमानह सचन्त जत्रपूर्वे साध्याह संतिदेवाह तरे युस्संसारं कथमगतपारं सुरजनां कथमभाबात्मानं हरिमानुसरे युस्यसरसां कथम्भामात्म्यम् निजरुदिनययुल्ब्रजभुवाम् भवेदाविरभावो यदिनभु विवागेश भवत श्रीवल्लब शरनम्माँ श्रीवल्लब शरनम्माँ श्रीवल्लब शरनम्माँ श्रीवल्लब शरनम्माँ श्रीवल्लब शरनम्माँ श्रीवल्लब शरनम्माँ सेयू सन्मार्गं कथम अनुभवेयू सुखभरं कथम बासर्वस्वं निजमा कूर्यू स्यसकलं त्यजेयू करमा दे फलम पिकथम दूख सहितों भवेदाविर्भावो यदिनभु भिभागेश भवत श्री वल्णव शर्णमाव शीवल्लब शर्णम्मा मा शीवल्लब शर्णम्मा मा शीवल्लब शर्णम्मा ते युहु सद बादं कथम पहरे यूश्यकुगतिं कथम वासत भूतिं भगवति विदयो कृत दिया कथम लोका सक्ति सपदिसमययू समयुता भवेता विर्भावो यदिनवुमिवागेश भवत श्रीवल्लब शर्णम्मा मा ब्रजे युर्विस्वासं परमफलने साधन पतें कदम वेदा लोकात जगति विचरे युर्गत भया कथम लीला सर्वा सदसिकत ये उप्रमुदिता भवेता विर्भावो यदिनवुमिवागेश भवत श्रीवल्लब शर्णम्मा मा शीवल्लब शर्णम्ममा कथम वागा ये युल्ड गुण गणमी हालो की करसा कथम वागा ये युल्ड गुण गणमी हालो की करसा भवेता विर्भावो यदिनवुमिवागेश भवत श्रीवल्लब शर्णम्ममा स्रीवल्लब शर्णम्ममा स्रीवल्लब शर्णम्ममा स्रीवल्लब शर्णम्ममा स्रीवल्ल शर्णम्मम मैं अच्वड center शर्णममा मिल्लो वाग दानी वागा ये ये युल्ड गुण मैं स्रागihad दनुजमनुनीतान पिकथां गथम वामार्गियं पलमुबदिसे उस्य परमं गथम वे गच्छेयु शर्णमति भावे नसततं भवेता विर्भावो यदिनव विवागेश भवता श्री वल्लब शर्णम ममार्ण श्री वल्लब शर्णम ममार् श्री वल्लब शर्णम ममार् श्री वल्लब शर्णम ममार्ण श्री वल्लब शर्णम ममार्ण श्री वे रव्यास विष्णु स्वामी संप्रणम श्री वल्लब शर्णम शर्णम वदनान लावतार सर्वान्नाय संचार वैष्णवान्नाय प्राचुय अप्रगार श्री बिल्व वंगलाचार्य साम्प्रदाई गार्पित साम्राज्यासन अखणड भूमंडलाचार्य चक्र चूडामने विध्यावाचस्पति दशदि गंत विजयी श्री वागवत प्रदिपरमनि वरभावांश भूषिता मूर्ती बद वाथ्य प्रमान पारावार पारीन बढक्ति मार् गाज्य मार्त अंड़ शत्दर सनव्याक्याण सिवासना धीश्वर स्री राजाधी राज शुदत दार भईात पुष्टि मारद प्रवर्त आच्या वर्य जगत्गुरु श्रीमद वल्लबाचाल्या महाप्रबु विजय दे दराम, विजय दे तमाम कुछ वहिस्नव हमेरे अमदाबास से भी पदा रहे हैं और इस दिव्य बैठक के सयोग के हेतू उन्होंने भी अपनी दिव्य लक्षमी का अनुदान दिया हैं ऐसे इलाबेन अतुल भाई महता अमदाबास से एक लाक रुपे की दिव्य राशी वे अरपन कर रहे हैं और वे संग अमदाबास से पदारे हुए गीता बेन भरत भाई भुबत कर वे भी यहां उपस्थित है इनकी और से भी एक लाक रुपे की दिव्य राशी यहां प्रदान हो रहे हैं वे भी यहां उपस्थित हो मंज पर आये और पुजशी के आशिरवाद प्राप्त करें श्रीव अलबादे शपीज पर आये जोड़ा बादे शपीज नोग अलबादे शपीज और बंबई से पधारे परमभगवदी मयूरबाई गांधी मैं उनसे भी अनुरोत करूंगा विक्रुपिया वेवी मंच पर पधारे पुजशी के आशिरवाद प्राप्त करें दिपावली के तुरंद ही बाद लाब पंचमी से पुजशी की बंबई में शीमद भागवद सब्दा का दिब आयोजन हो रहा है वे उनके मनोरती है मयूरुबाई गांधी वे भी बंच पर पधारे पुजशी के आशिरवाद प्राप्त करें सरसों तेल का मुल्य हमेशा सो रुपए लिटर से अधिक ही होता है लालची रोग पचास रुपए लिटर बिकने वाला पाम ओवे मिलाकर मिलावटी सरसों का तेल बेच रहे है इसलिए पतंजली ने सो प्रतिशत प्योर कच्ची घाने का शुद्ध सरसों तेल उप्लवद को बचाई है पतंजली के शुद्ध प्रोडेक्ट के ही घर लाई है यह है वेदिक ब्रॉट कास्टिंग वेदिक ब्रॉट के ब्रॉट आप्राई